Hello students, welcome back to competition community. आप सभी का एक बार फिर से Competition Community में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सौरभ और आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and, and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज maths में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं profit and loss, लाभ और हानि। कोई भी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन का, जिसमें maths आता है, तो उस maths पेपर में इस विषय के बगैर उसका पेपर जो है वो अधूरा होता है। ठीक, जहां तक हम SSC CGL और CHSL की बात करें तो इसके टीयर 1 में आपका जो है दो सवाल फिक्स्ड है, दो क्वेश्चंस इस टॉपिक से आपका फिक्स्ड है आउट ऑफ 25, तो काफी इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी आपको तीन सवाल भी देखने को मिल सकता है, लेकिन दो क्वेश्चन जो है फिक्स्ड है, profit and loss से आना ही आना है। तो इसको तीन वीडियो के माध्यम से हम समझेंगे profit and loss को, जिसमें से पार्ट 1 और पार्ट 2 में मैं आपको ज्यादातर profit and loss के प्योर क्वेश्चंस कराऊंगा। पार्ट 3 जो होगा उसमें कहीं ना कहीं डिस्काउंट, यानी कि जिसमें मार्क प्राइस, अंकित मूल्य, ये सारी जो चीजें होती है वो मैं थर्ड पार्ट में इसका कवर कराऊंगा। ठीक है, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। यदि आपको नोटिफिकेशंस नहीं भी आ रहा है तो इस बात को आप नोट बना के रखिए कि सुबह के 12 बजे यानी दोपहर के 12 बजे मॉर्निंग टाइम में और इवनिंग में 5 पीएम में आपके पास डेली बेसिस पे दो लेक्चर्स आते हैं। मॉर्निंग वाले शिफ्ट में रीजनिंग और maths, इवनिंग वाले शिफ्ट में आपके पास इंग्लिश और जीएस में से आपके पास लेक्चर्स आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं SSC CGL and CHSL का बेस्ट प्रिपरेशन आपका हो रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो यहां पर आप नोटिफिकेशन का वेट नहीं करना है आपको, अगर मिले या ना मिले आप आके यहां पर चेक कर सकते हैं, जो लेक्चर आपको मिल गया उसको आप कवर कर सकते हैं। ठीक है, इस लेक्चर का पीडीएफ आपको Competition Community के वेबसाइट पे प्रोवाइड हो जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक आपको वहां पे मिल जाएगा Competition Community का, वहां पे जाके आप इसको ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको जो आपके, अ, संडे को जो क्वेश्चंस प्रोवाइड हुए थे इसके, अ, आंसर की भी आपको प्रोवाइड हो जाएगी वेडनेसडे को, ये भी आपको Competition Community के लिंक में ही प्रोवाइड हो जाएगा। चलिए, इन्हीं कुछ बातों के साथ अब मैं स्टार्ट करता हूं आज के इस लेक्चर को, जिसमें कि कहीं ना कहीं हम जो पढ़ने वाले हैं वो है profit and loss. अगर आपने परसेंटेज का वीडियो पूरा देख लिया है तो कहीं ना कहीं मैं आपको सारी चीजें परसेंटेज से भी कर, कनेक्ट करके बताऊंगा। और अगर आप यहाँ पे फ्रेश यहाँ पर पहली बार profit and loss देख रहे हैं तो मैं बेसिक से भी सारी चीजें आपको बताऊंगा। ठीक है, तो अगर आप कनेक्ट कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि profit and loss और परसेंटेज जो है एक ही जैसे चलते हैं, एक ही समान जैसे चलते हैं, लेकिन यहां पर जो है नाम इनका चेंज कर दिया गया। फॉर एग्जाम्पल, ये जो प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट जो है और ये जो लॉस है, प्रॉफिट क्या बन गया है आपका, जो इंक्रीज होता था परसेंटेज में उसका जगह कौन ले लेगा, तो प्रॉफिट ले लेगा। अगर जो हमारा डिक्रीज होता था तो डिक्रीज का जगह कौन ले लेगा, तो डिक्रीज का जगह लॉस ले लेगा। ठीक है, तो आप इस तरीके से कनेक्ट करके पढ़ सकते हैं चीजों को। cost price जो होता है यानी कि सीपी यानी कि क्रय मूल्य जो है वो इनिशियल वैल्यू यानी प्रारंभिक मूल्य का जगह ले लेगा। ठीक है, selling price यानी कि कहीं ना कहीं जो आपका एसपी होता है ये आपका फाइनल वैल्यू ले लेगा, यानी कि विक्रय मूल्य जो है वो आपके अंतिम मूल्य का जगह ले लेगा। अगर आप ऐसे कनेक्ट करके पढ़ सकते हैं कि पिछले वाले वीडियोस में जो परसेंटेज में हमने पढ़ा उसे कनेक्ट करेंगे तो बहुत अच्छी बात है। यहां पर जो फॉर्मूले से आपको कहीं ना कहीं इजी लगेंगे। ठीक है, चलिए अब मैं आता हूं profit and loss के कॉन्सेप्ट पर और इस कॉन्सेप्ट के जरिए हम आगे बढ़ेंगे। देखिए, आप सभी लोग पढ़ रहे हैं इस वक्त, आप सभी के हाथ में एक पेन होगा। अगर मान लीजिए मेरे हाथ में भी अभी एक पेन है, मान लीजिए कि इस पेन को मैंने दस रुपए में खरीदा और मैंने बारह रुपया में बेचा। मान लीजिए कि मैंने इसे दस रुपए में खरीदा और बारह रुपए में बेचा, तो क्या होगा? तो आप सभी का जवाब आ रहा होगा, आप लोग समझ पा रहे होंगे कि यहां पर दो रुपए का प्रॉफिट होगा, यानी कि दो रुपए का लाभ होगा। लेकिन यदि इसी पेन को मैं ग्यारह रुपया में खरीदूं और नौ रुपए में बेचूं, ग्यारह रुपए में खरीद कर नौ रुपए में बेचने पर क्या हो रहा है? अब नुकसान हो रहा है, लेकिन फिर से कितने का नुकसान? तो यहां पर कहीं ना कहीं दो रुपए का नुकसान होगा। तो यहां कुछ टर्म्स होते हैं। सबसे पहला टर्म है कि cost price. पहला टर्म क्या है? Cost price, सीपी, ठीक है। इसका मतलब क्या है? तो क्रय मूल्य, क्रय मूल्य, हिंदी वाले लिखेंगे क्रय मूल्य, ठीक। तो खरीदने वाले दाम को, यानी जिस प्राइस पे आप चीजों को खरीदते हैं या आपका जो खर्च लगा उसको खरीदने के लिए, उसी को हम क्या कहते हैं? क्रय मूल्य, यानी कि cost price, ठीक है। और selling price जो है, इस, इसको हम एसपी से रिप्रेजेंट करते हैं, selling price. और selling price का मतलब है भाई विक्रय मूल्य, यानी कि बेचने वाला दाम, विक्रय मूल्य आप इसको लिख सकते हैं हिंदी वाले जितने भी हैं, ठीक। ये होता है आपका selling price यानी कि विक्रय मूल्य। बात समझ में आ गई? तो मैंने यहां पर आपको दो एग्जांपल दिया। पहले एग्जांपल में मैंने कहा कि दस रुपए में खरीदा और बारह रुपए में बेचा। तो फर्स्ट एग्जांपल मैं यहां लिखता हूं लेफ्ट साइड में। फर्स्ट एग्जांपल में मैंने कहा कि हमने कितने में खरीदा? दस रुपया में। तो दस रुपया क्या हो गया? सीपी हो गया, ठीक, दस रुपया। और दूसरे वाले एग्जांपल में हमने क्या किया, अच्छा ठीक है, इसको बेचा कितने पे? इसको बेचा हमने selling price बारह रुपए पे। और सेकंड एग्जांपल में मैंने आपको बताया कि हमने इसको क्या किया, तो खरीदा यहां पर इसको ग्यारह रुपया में, ठीक, और इसको बेचा हमने कितने पर? तो नौ रुपए पर बेचा, नाइन रुपीज तक। तो आप सभी लोग समझ पा रहे हैं कि यहां पर भी दो रुपया का प्रॉफिट है और यहां पर दो रुपया का नुकसान है, क्योंकि यहां पर आपने ज्यादा कम दाम पे खरीद पर ज्यादा पर बेचा और यहां पर आपने ज्यादा दाम पे खरीद पर खरीद कर आपने कम दाम पर बेचा, तो यहां पर कहीं ना कहीं आपको लॉस हो रहा है। तो सिंपल लैंग्वेज में यदि आपसे कोई पूछे कि भाई प्रॉफिट बताइए और लॉस बताइए, तो आपको क्या चाहिए? दो चीजें चाहिए, आपके खरीदने का दाम और बेचने का दाम। यदि आपके पास खरीदने का दाम है और बेचने का दाम है तो आप बता सकते हैं कि आपको लाभ हुआ कि हानि हुआ। साथ ही साथ आप ये भी बता सकते हैं कि आपको कितने का लाभ हुआ और कितने का लाभ हुआ, क्योंकि सिंपल सी बात है, यदि आपको प्रॉफिट निकालना है, यानी प्रॉफिट का वैल्यू निकालना है, यानी कि लाभ कितना हुआ ये यदि आपको बताना है तो कैसे बताएंगे? सीधी सी सिंपल सी बात है कि selling price यानी कि एसपी माइनस सीपी करेंगे तो आपका लाभ आ जाएगा। यानी कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, विक्रय मूल्य जो है माइनस क्रय मूल्य यदि आप करेंगे तो कहीं ना कहीं आपका लाभ आ जाएगा। यानी कि सिंपल सी बात है कि दो रुपए का प्रॉफिट हुआ तो कैसे आपने निकाला, बारह माइनस दो, अ, दस किया तो कहीं ना कहीं यहां पर दो रुपया निकल के आ गया। ये आपका लाभ बता रहा है कि दो रुपए का लाभ हुआ। लेकिन जब यहां पर हम आएंगे, यहां पर जब आप आओ-, आओगे तो यहां पर आपको लॉस हो रहा है। कैसे पता चला लॉस हो रहा है? क्योंकि आपने ज्यादा पे खरीदा है और आपने कमाया कम, तो कहीं ना कहीं यहां पर ग्यारह रुपए में खरीद कर नौ पर बेचोगे तो कहीं ना कहीं लॉस होगा। तो लॉस का फॉर्मूला होता है सीपी माइनस एसपी। यानी कि अब आपको जब हानि निकालनी है, हानि का मान क्या हो जाएगा भाई? हानि का मान हो जाएगा कहीं ना कहीं आपने जितने पे खरीदा यानी क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य जितने पर आप बेच रहे हो, क्योंकि इस केस में आपका क्रय मूल्य बड़ा होता है, विक्रय मूल्य छोटा हो जाता है। तो सिंपल सी बात है, ग्यारह रुपए बड़ा दिख रहा है यहाँ पर, ग्यारह माइनस नौ करोगे तो यहाँ पर दो रुपए का नुकसान है, दो रुपया का नुकसान है, ठीक। तो अब यहाँ से आप परसेंटेज से, जितने लोगों ने परसेंटेज भी देखा है, आप इससे कनेक्ट करने की कोशिश करिए कि यहाँ जब इंक्रीज की बात होती थी तो हम final value minus initial value करते थे, तो फाइनल वैल्यू बड़ा है इसलिए हम बारह में से दस को घटाएँगे। लेकिन जब घटाने की बात होती है यानी हानि की बात हो रही है तो यहाँ इनिशियल वैल्यू बड़ा होता है, तो इसलिए यहाँ पर cost price minus selling price कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर cost price बड़ा है, प्रारंभिक मूल्य बड़ा है, ठीक। लेकिन यहाँ पर यदि आपसे कोई पूछे कि बताइए प्रतिशत लाभ या प्रतिशत हानि क्या हुआ, तो उसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। परसेंटेज लॉस या फिर परसेंटेज प्रॉफिट निकालना है, प्रतिशत प्रॉफिट या प्रतिशत लाभ निकालना है, तो कैसे निकालोगे? जितने का लाभ हुआ यानी दो रुपया का लाभ हो रहा है तो दो, और बटे में हमेशा प्रारंभिक मूल्य पर प्रतिशत निकलता था, और यहाँ प्रारंभिक मूल्य का काम कौन कर रहा है, तो cost price कर रहा है। मतलब जब तक कि आपको क्वेश्चन में यह बताया नहीं गया कि आपको विक्रय मूल्य के प्रतिशत पे निकालना है प्रतिशत, तब तक के आप यहाँ पर हमेशा हमेशा किसके रेफरेंस पर परसेंट निकालेंगे, तो cost price के रेफरेंस पे, ठीक है। हमेशा जो परसेंटेज प्रॉफिट हो चाहे परसेंटेज लॉस हो, ये हमेशा किस पर निकलता है, तो हमेशा हमेशा किस पर निकलेगा, हमेशा ये निकलेगा आपके cost price पर, ठीक है। यानी कि यहाँ पर दस का दस रुपया पे आपने दो रुपए का लाभ कमाया तो मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ बीस परसेंट का प्रॉफिट है, ठीक। तो आप बताइए यहाँ पर कि हानि का परसेंटेज कितना हुआ, loss percentage यदि आपसे कुछ कोई पूछे तो आप बता सकते हैं सीधा सीधा कि लॉस का जो परसेंटेज है वो कहीं ना कहीं लॉस डिवाइडेड बाय सीपी हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। जैसे यहाँ पर आपका profit divided by CP multiplied by hundred है, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, loss divided by CP multiplied by hundred. मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पर जो चीजें हैं ये कितना हो जाएगा भाई, यहाँ से आपका दो रुपया का नुकसान हो रहा है डिवाइडेड बाय प्रारंभिक मूल्य जो कि ग्यारह, इसको यदि सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, कहीं ना कहीं अट्ठारह दो बटे ग्यारह प्रतिशत, जिसको हम अप्रोक्सीमेटली one eight, eighteen point one eight भी लिख सकते हैं परसेंटेज में अप्रोक्सीमेट वैल्यू। क्लियर है, यहाँ तक बातें समझ में आ गई। तो कभी भी आपसे कोई सिंपल लैंग्वेज में पूछे कि सिंपल अगर क्वेश्चन आ गया कि प्रॉफिट कितना है लॉस कितना है, तो प्रॉफिट के लिए आपको क्या चाहिए, दो चीजें चाहिए, लॉस के लिए भी आपको दो चीजें चाहिए, यानी क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य आपके पास है तो आप प्रॉफिट निकाल सकते हैं या लॉस निकाल सकते हैं। साथ ही साथ आप profit percentage और loss percentage भी निकाल सकते हैं, क्योंकि जो प्रॉफिट का वैल्यू है डिवाइडेड बाय cost price करेंगे, इसमें मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करने पर प्रॉफिट परसेंट आ जाता है। loss percentage में भी सेम है कि लॉस जितने का हुआ डिवाइडेड बाय cost price का जितना प्रतिशत है वो आपको दे देगा कि लॉस परसेंट कितना हो रहा है। क्लियर?
तो जब भी आप profit and loss के क्वेश्चंस को देखते हैं तो सबसे पहले तो समझने की कोशिश करिए कि उस डेटा में आपको यह समझ में आना चाहिए कि cost price क्या है, आपको समझना आना चाहिए कि selling price क्या है। अगर ये दोनों चीज आप आइडेंटिफाई कर लिए तो कहीं ना कहीं profit percentage और loss percentage निकालना या प्रॉफिट और लॉस निकालना कोई भी बड़ी बात नहीं है। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए यहां से हम आते हैं फॉर्मूले पे। कुछ फॉर्मूले मैंने आपको इसी स्लाइड में बता दिया है, तो इस चीज को आप नोट कर लेंगे। क्या क्या फॉर्मूला मैंने बता दिया कि लाभ का मतलब होता है selling price minus cost price, यानी कि विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। लॉस का मतलब होता है cost price minus selling price, यानी हानि का मतलब होता है क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। यदि आपसे कोई लाभ का प्रतिशत या हानि का प्रतिशत कोई पूछे तो लाभ का प्रतिशत होता है कि भाई लाभ बटे क्रय मूल्य, यानी कि profit divided by cost price multiplied by hundred, और loss percentage का मतलब होता है loss divided by cost price multiplied by hundred. इसी चीज को मैं एक बार और आपको बता देता हूं in terms of SP and CP. तो इन सारी चीजों को अगर आपने नोट डाउन कर लिया है, आगे मैं बढ़ता हूं, यहां से आपको इसका फॉर्मूला भी आप लिख लेंगे। सबसे पहला फॉर्मूला profit percentage का। तो profit percentage मैंने आपको जैसे बता दिया है कि profit percentage होता क्या है, तो selling price minus cost price, यानी कि ये क्या है भाई, प्रॉफिट है। प्रॉफिट है किसका, profit percentage है प्रॉफिट डिवाइडेड बाय, हमेशा cost price पे लगता है, तो profit divided by cost price multiplied by hundred. तो प्रॉफिट है क्या, selling price minus cost price. वहीं यहां पर भी देखेंगे हिंदी वाले कि यहां पर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य क्या है, तो लाभ है, और लाभ क्रय मूल्य का जितना प्रतिशत होता है उसी को हम क्या कहते हैं, तो लाभ प्रतिशत कहते हैं। यहां तक बातें समझ में आ गई। जब हानि की बात होगी तो यहां पर loss percentage क्या हो जाएगा, सिंपल सी बात है कि यहां पर अब लॉस हो रहा है, तो लॉस क्या हुआ, लॉस का मतलब होता है cost price minus selling price. तो ऊपर आप देखेंगे लॉस लिखा हुआ है, cost price minus selling price, और ये किसका है, cost price का कितना प्रतिशत है, ये यदि हम निकालें तो loss percentage आ जाएगा। हानि की बात हो रही है, हानि के प्रतिशत की, तो आपको समझना है भाई कि क्रय मूल्य में माइनस विक्रय मूल्य करेंगे तो ये हो जाता है भाई हानि, और बटे में आ जाता है क्रय मूल्य। ठीक है, तो हानि क्रय मूल्य का जितना प्रतिशत है उसी को हम क्या कहेंगे, तो कहीं ना कहीं हानि का प्रतिशत कहेंगे। क्लियर है, बात समझ में आ गई यहां तक। अब कुछ बातें आप यहां से नोट डाउन करेंगे जो मैंने आपको शुरुआती तौर पे परसेंटेज में भी बताया है, वो चीज आप फिर से यहां पर नोट डाउन करेंगे। ठीक, तो जैसे कि मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया था कि cost price और selling price दस रुपए पर खरीद कर हमने क्या किया, बारह रुपए पर बेचा। तो हमने यहां पर देखा कि परसेंटेज प्रॉफिट जो आया, परसेंटेज प्रॉफिट जो है ये है selling price minus cost price, यानी दो रुपया का प्रॉफिट। और आप हमेशा यहां पर दस का इसका प्रतिशत निकालेंगे तो यहां पर कहीं ना कहीं सौ से मल्टीप्लाई करने पर समझ में आया कि बीस परसेंटेज का प्रॉफिट है। क्लियर, ये बात तो समझ में आ गई। लेकिन यदि मैं यहां पर इसका रेशियो ले लूं, यानी कि इसको सिंप्लीफाई कर लूं, तो कहीं ना कहीं सीपी और एसपी का रेशियो कितना हो जाएगा। अब जब मैं इसको दो से काटूंगा तो कहीं ना कहीं पांच अनुपात छह भी तो लिखा जा सकता है, फाइव रेशियो सिक्स, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। अगर मैं इसको फाइव इस टू सिक्स रेशियो में लिख लूं तो यहां से ये मिल, मुझे मिलता है कि भाई अब जो प्रॉफिट हो रहा है वो कितने का हो रहा है, परसेंटेज प्रॉफिट। परसेंटेज प्रॉफिट अब हो रहा है एक का, एक रुपए का प्रॉफिट हुआ और कितने में, तो पांच में, डिवाइडेड बाय पांच करोगे, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करोगे तो कहीं ना कहीं बीस परसेंटेज का प्रॉफिट हुआ। फिर से बात समझ में आ गई। तो यहां पर भी फिर से बीस परसेंटेज का प्रॉफिट हो रहा है, चाहे आप रेशियो को सिंप्लीफाई करके परसेंटेज प्रॉफिट निकालेंगे तो भी बीस परसेंटेज आ रहा है, लेकिन अगर आप बड़े वैल्यूज पे जो एक्चुअल वैल्यू है दस रुपए में खरीद के बारह में बेचना, उसमें भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट आ रहा है। तो आप बड़े-बड़े अक्षरों में अपने नोटबुक पर लिख कर रखिए कि जब प्रतिशत प्रॉफिट और प्रतिशत हानि के ऊपर सवाल आ गया तो हमारे पास बस क्या होनी चाहिए, तो रेशियो वैल्यू होनी चाहिए किसकी, क्रय मूल्य की, विक्रय मूल्य की। अगर आप रेशियो को यानी कि cost price और selling price के रेशियो को सिंप्लीफाई करके भी profit percentage और loss percentage निकालेंगे तो परसेंटेज पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यही आपका तरीका है कैलकुलेशन को आसान करने का कि आप पहले क्या कर लें, बड़े-बड़े वैल्यूज को छोटा कर लें, क्योंकि जब डिफरेंस लेना होता है बड़े वैल्यू में काफी दिक्कतें होती है, गलती होने का चांस भी होता है। तो ज्यादा अच्छा तरीका यह है कि आप उसको सिंप्लीफाई कर लें, छोटे वैल्यूज में ले आए, उसके बाद परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे तो भी आंसर सेम आएगा। ठीक है, चलिए अब यहां से कुछ चीजें और आप लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि profit percentage किस पर निकलता है, तो cost price पर निकलता है। यानी कभी भी आपको प्रॉफिट निकालना है, ये क्या है, selling price minus cost price क्या है, तो प्रॉफिट ही तो है। तो यहां से यदि आपको कोई बोले कि बताओ प्रॉफिट क्या है, तो यहां पर प्रॉफिट आप ऐसे भी निकाल सकते हैं कि profit percentage of cost price, यानी कि आपको प्रॉफिट निकालना है तो प्रॉफिट कैसे निकल जाएगा कि परसेंटेज प्रॉफिट किसका, cost price का कितना लगा। ठीक है, यानी कि अगर मैं कह रहा हूं कि बीस परसेंट का प्रॉफिट है, बीस परसेंटेज का प्रॉफिट है, बीस परसेंटेज का यदि प्रॉफिट हो रहा है परसेंटेज, और मैंने आपको कह दिया कि क्रय मूल्य अस्सी रुपया है, अस्सी रुपया में मैंने खरीदा, अस्सी रुपया में मैंने खरीदा, तो आप बताइए कि यहां से ये आपका cost price है यानी क्रय मूल्य। तो अगर आपसे कोई बोले कि लाभ कितने का हुआ, तो लाभ डायरेक्टली क्या करेंगे, बीस परसेंटेज निकाल लेंगे इसका। तो प्रॉफिट यदि निकालना है तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, तो प्रॉफिट कहीं ना कहीं हो जाएगा अस्सी का बीस परसेंटेज, मतलब अस्सी का बीस परसेंटेज का मतलब क्या हुआ, एक बटा पांच, यानी कि सोलह रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, काफी बेसिक चीजें मैं बता रहा हूं ताकि सभी को ये चीजें समझ में आए। धीरे-धीरे करके मैं सवाल कराऊंगा तो थोड़ा सा आप पेशेंस रखिएगा, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। सेम चीज ये यहां से लॉस में भी ऐसा होता है कि अगर मैंने आपको बताया कि अट्ठारह दो बटे ग्यारह प्रतिशत का हानि हो रहा है, इतने प्रतिशत का हानि हो रहा है, और मैं आपको कह दूं कि भाई मेरा जो cost price है मैंने किसी आर्टिकल को एक सौ इक्कीस रुपया में खरीदा है, कितने रुपया में खरीदा है, एक सौ इक्कीस रुपया में खरीदा है, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि लॉस कितने का हुआ?
तो लॉस हमेशा प्रतिशत इसका होता है, मतलब cost price का, तो 121 का इतना प्रतिशत वैल्यू में निकालना है। ये क्या है, तो दो बटा ग्यारह है। दो बटा ग्यारह अगर मैं निकालूं इसका दो बटा ग्यारह वैल्यू, तो कहीं ना कहीं ये कट जाएगा ग्यारह बार, मतलब मुझे जो लॉस हो रहा है वो कितने का हो रहा है, बाईस रुपए का हो रहा है। यहां तक मेरी बातें समझ में आ गई सभी को। अब देखिए, मैंने आपको बताया प्रॉफिट कैसे निकालना है, मैंने आपको बताया यहां पर लॉस कैसे निकालना है, और पिछले वाले स्लाइड में मैंने आपको एक बात बता के रखी है कि भाई अगर यहां पर selling price minus cost price profit होता है और लॉस क्या होता है, तो cost price minus selling price होता है। तो यहां से दो चीजें और आपको समझ में आने लगी होगी कि मैं अगर selling price निकालने की बात करूं, selling price निकालने की बात करूं, यहां पे मैं लिख लेता हूं selling price बराबर क्या होता है, या तो cost price में प्लस प्रॉफिट करना, या तो आप ऐसा लिख सकते हैं कि selling price होता है cost price में माइनस लॉस करना। क्लियर? ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? क्योंकि यदि मैं इसे रीअरेंज करूं कहीं ना कहीं, तो देखिए इस selling price को मैं लेफ्ट हैंड साइड में लेकर आऊं तो क्या मिलेगा, cost price minus loss. Selling price को उठा के लेफ्ट साइड में ले जाओ, लॉस को उठा के वहां ले जाओ, तो selling price बराबर आ जाएगा cost price minus of loss. और यहां से यदि मुझे selling price निकालना है तो selling price तो यहां का यही है, cost price को उठा के ये माइनस cost price को दूसरे तरफ ले आऊंगा तो cost price plus selling price आ जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं विक्रय मूल्य क्या होता है, क्रय मूल्य में लाभ को जोड़ना, या कहीं ना कहीं विक्रय मूल्य क्या होता है कि क्रय मूल्य में लॉस को यानी कि हानि को घटाना। समझ में आ गए यहां तक बातें? तो इसी तरीके से इसी के तहत यदि मुझे यहां पर ये दो चीज दे दिया जाए, क्या दो चीज दे दिया जाए, profit percentage और साथ में मुझे cost price दे दिया जाए, तो यहां से मैं selling price आसानी से निकाल सकता हूं। cost price कितना था, अस्सी रुपया, और साथ में मुझे निकालना है यदि selling price, तो मैं ये बता सकता हूं कि भाई सोलह रुपए का तो प्रॉफिट ही था। प्रॉफिट क्या है, इसका बीस परसेंटेज, मतलब इसमें मैं सोलह जोड़ूंगा तो कहीं ना कहीं selling price आ जाएगा छियानवे का। बात समझ में आ गई? अस्सी रुपया cost price था, जिसमें से इसका बीस प्रतिशत निकाला तो सोलह आया, जो कि यहां पे लाभ है। क्रय मूल्य में लाभ जोड़ने पर विक्रय मूल्य आ गया छियानवे रुपया का। सेम चीज यहां पर भी समझेंगे कि हमारा जो क्रय मूल्य था इस वाले केस में, इस वाले केस में क्रय मूल्य कितना था, तो एक सौ इक्कीस रुपया था। इसमें कहीं ना कहीं हमें लॉस हुआ तो कितने का, यानी इतने का लॉस हुआ, तो इसमें से मैं बाईस को माइनस कर देता हूं बाईस को, तो selling price यहां से आ जाएगा निन्यानवे रुपया का, निन्यानवे रुपया का, क्योंकि यहां से आपको अब माइनस करना है एक सौ इक्कीस में कितना माइनस करना है, तो एक सौ इक्कीस माइनस ट्वेंटी टू करना है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका cost price इतना और लॉस इतने का हुआ, दोनों को घटाने के बाद हमारा जो selling price आ जाएगा वो निन्यानवे रुपया का हो जाएगा। बात समझ में आई, एक सौ इक्कीस माइनस ट्वेंटी टू बराबर निन्यानवे कैसे आ रहा है, ठीक। तो ये कुछ चीजें हैं आपको ध्यान में रखना है कि इसी तरीके से हम कैलकुलेशंस को करेंगे। तो यहां पर मैंने आपको फॉर्मूला बताने के साथ-साथ ये भी बताया है कि इसको हम कैलकुलेशन में कैसे अपने कैलकुलेशन में लाएंगे, ठीक है। चलिए अब यहां से मैं आगे बढ़ता हूं दो फॉर्मूले और हमें देखने हैं, ठीक है, जो मैंने आपको पहले परसेंटेज में बताया है। अब यहां पर हम इसी चीज को मॉडिफाई कर रहे हैं in terms of profit percentage and selling, uh, loss percentage. यहां पहला फॉर्मूला है कि selling price क्या है, cost price into hundred plus percentage profit. कैसे हमने इस चीज को लिख दिया, विक्रय मूल्य बराबर है क्रय क्रय मूल्य इंटू सौ प्लस, अ, लाभ प्रतिशत से इसको बढ़ाना। तो पिछले वीडियोस में आपने देखा होगा, जैसे इनिशियल वैल्यू को कुछ प्रतिशत से बढ़ाते हैं तो क्या मिलता है, फाइनल वैल्यू। तो यहाँ क्रय मूल्य को हम लाभ प्रतिशत से बढ़ाएंगे तभी तो विक्रय मूल्य आएगा। या ऐसे समझ सकते हैं, सेकंड फॉर्मूला यह है कि क्रय मूल्य को, यानी कि क्रय मूल्य को हानि प्रतिशत से माइनस करने पर भी विक्रय मूल्य आता है। cost price में लॉस परसेंट से माइनस करने पर यह selling price. इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। मैंने अभी आपको दो चीजें बताई। सबसे पहली बात मैंने आपको बताई कि selling price क्या होता है, सीपी में प्लस प्रॉफिट करना, ये हमने सीखा, यानी कि विक्रय मूल्य क्या है तो क्रय मूल्य में लाभ को जोड़ना। या दूसरी बात मैंने आपको बताई कि selling price क्या है, cost price में माइनस ऑफ लॉस करना। ये दो चीजें हमने सीखी कि विक्रय मूल्य क्या है, विक्रय मूल्य है क्रय मूल्य में माइनस हानि करना, ये मैंने आपको बताया। और पहली बात मैंने आपको क्या बताई कि विक्रय मूल्य क्या है कि क्रय मूल्य में लाभ को जोड़ देना, ये दो चीजें आपको बता दिया मैंने। और दूसरी बात हमने क्या बताई थी अभी अभी कि यहां पर जो लाभ है ये प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट क्या है, ये प्रॉफिट है cost price का profit percentage, cost price का profit percentage, मतलब ये प्रॉफिट को मैं लिख सकता हूं सीपी का profit percentage. तो सीपी और सीपी दोनों से कॉमन निकलेगा तो कहीं ना कहीं एक प्लस profit percentage बटा सौ आएगा, जिसको रीअरेंज करके आप इस फॉर्मूले से लिख सकते हैं, ठीक है। यहां से भी अगर मैं लॉस की जगह लिखूं सीपी का लॉस प्रतिशत, तो सीपी और सीपी दोनों से बाहर निकलेगा तो अंदर क्या बचेगा, सौ माइनस हानि प्रतिशत बटे हानि बटे सौ, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको रीअरेंज कर सकते हैं। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। तो देखिए ये दो फॉर्मूले जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, ठीक। लेकिन कहीं ना कहीं हम यहां पर मल्टीप्लिकेशन फैक्टर का ही यूज करेंगे, जो चीजें मैंने आपको पहले शुरुआती तौर पे बता के रखा हुआ है किसमें, तो मैंने आपको ये सारी चीजें बता के रखी है परसेंटेज में। एक बार फिर से उस चीज को हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। दो केसेस में आपको बताऊंगा, प्रॉफिट वाला भी बताऊंगा और लॉस वाला भी बताऊंगा। तो यहां पर पहले मैं आपको प्रॉफिट वाले केस की बात कर लेते हैं। अब देखिए मैंने आपको यहां तक अभी तक ये बताया दिया है कि अगर आपको profit percentage निकालना है तो दो चीजें चाहिए, एक सीपी और एसपी। मैंने आपको यह भी बता दिया कि loss percentage चाहिए तो हमें क्या चाहिए, सीपी एसपी का रेशियो या सीपीएसपी, ठीक। दोनों चीजें से आपका profit percentage और loss percentage निकल जाता है। लेकिन अब हम यहां से थोड़ा सा उल्टा कैलकुलेशन करेंगे कि यदि हमें profit percentage दिया हुआ है और हमें सीपीएसपी का रेशियो चाहिए तो हम क्या करेंगे, या फिर यदि मुझे loss percentage दिया हुआ है तो सीपीएसपी का रेशियो हम कैसे निकालेंगे। तो इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन अभी कर लेते हैं। तो मैं पहले प्रॉफिट वाले केस का बात कर लेता हूं। मान लेते हैं कि profit percentage मुझे दिया हुआ है, अ, फोर्टी परसेंटेज, चालीस परसेंटेज। तो हमें क्या पता है भाई, हमें पता है कि सीपी में प्लस प्रॉफिट करने पर क्या आता है, तो selling price आता है। तो मैं सवालों में भी ये चीजें लिखूंगा, इसी तरीके से लिखूंगा। तो मैं पहले आपको बता रहा हूं कि कैसे हम इस चीज को हैंडल कर सकते हैं, ठीक। तो पहली बात है कि अगर मैं इसे 100 ले लूं तो कहीं ना कहीं ये प्लस का 40 हो जाएगा, क्योंकि 40 का प्रतिशत 40 का, अ, 100 का 40 ही होता है, तो 40% बढ़ाना मतलब कहीं ना कहीं ये 140 हो जाएगा। एक तरीका ऐसे है इसको रिप्रेजेंट करने का। दूसरा तरीका क्या है कि selling price है सीपी का कि-, कितना, सीपी अपने आप में हमेशा 100% होता है। सीपी अपने आप में क्या होता है, 100% होता है। तो सीपी में जब आप इसको 40% से बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं 140% का हो जाएगा एसपी। क्लियर, ये है सेकंड तरीका। दूसरा है फॉर्मूले से, जो कि है 100 प्लस 40 बाय 100, और 100 प्लस 40 बाय 100 का मतलब क्या हुआ, तो सीपी का 140 बाय 100 हो गया। इस तरीके से भी हम कभी-कभी लिख सकते हैं फॉर्मूला यूज करके, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करेगा कि हमें ऐसा लिखना है, ऐसा लिखना है कि अभी और भी तरीके, जैसे कि सीपी मल्टीप्लाइड बाय 1.4 भी आप इसको लिख सकते हैं। एक लास्ट तरीका और फ्रैक्शनल वैल्यू के जरिए कि आपको क्या करना है, आपको बस ये देखना है कि 40% का फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होता है। 40% का फ्रैक्शनल वैल्यू होता है भाई 2/5। कैसे, परसेंटेज को हटाओगे तो बटे में 100 आएगा, और 40 बटे 100 का मतलब 20 से काटने पर 2/5 होता है। जैसे ही आपने ये फ्रैक्शन देख लिया कि 2/5 है, तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली सीपीएसपी का रेशियो लिखना है। इसके बाद कि सीपी अनुपात एसपी का जो रेशियो है वो क्या हो जाएगा, प्रारंभिक मूल्य, प्रारंभिक मूल्य यानी कि जो डिनोमिनेटर है ये प्रारंभिक मूल्य बनता था परसेंटेज में, तो यहां पर प्रारंभिक मूल्य का काम cost price करता है, मतलब सीपी जो है कहीं ना कहीं 5 हो जाएगा। और एसपी क्या हो जाएगा, एसपी यानी कि अब 2 का प्रॉफिट हो रहा है, 2 का प्रॉफिट का मतलब प्लस 2 करने पर यहां पर 7 आ जाएगा, तो 5 रेशियो 7 ये है आपके सीपीएसपी का रेशियो। क्लियर है? तो अभी तक मैंने आपको बताया था कि सीपीएसपी देने पर परसेंटेज प्रॉफिट कैसे निकालना, लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि परसेंटेज प्रॉफिट यदि दिया है तो सीपीएसपी का रेशियो कैसे निकालना है। क्लियर? ये तो प्रॉफिट वाला केस हो गया। अब मैं आपको एक बार लॉस वाला केस भी समझा देता हूं। फॉर एग्जांपल यदि मुझे इस तरीके का कोई वैल्यू दिया हुआ है 37.5% इतने का हमें लॉस हो रहा है, ठीक है, loss percentage है हमारा, loss percentage, loss percentage जो है ये कहीं ना कहीं कितना है 37.5% ऐसा दिया हुआ है। तो इस, इसको सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको यहां पर बेस्ट तरीके से बताऊंगा, सारे तरीके बता दूंगा, लेकिन मेन जो है हमको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए क्वेश्चन के जरिए कि कौन से तरीके को हम वहां पे यूज करें। तो मुझे क्या पता है, हमें ये पता है कि सीपी में जब हम माइनस का लॉस करते हैं तो कहीं ना कहीं क्या आता है, एसपी आता है। ये चीज हमें पता है, हमने ये चीज को पकड़ लिया कि सीपी माइनस लॉस जो है क्या है, selling price है। तो यदि मैं सीपी को 100 मानूं तो इसमें माइनस थर्टी सेवन पॉइंट फाइव करेंगे तो कहीं ना कहीं 62.5 जो है ये हमारा एसपी हो जाएगा। ये एक तरीका, ठीक।
दूसरा तरीका यह है कि सीपी एस, अ, ए, मतलब एसपी जो होता है सीपी में माइनस लॉस करने पर आता है loss percentage को। तो cost price अपने आप में हमेशा 100% होता है, क्योंकि जिस चीज पर रेफरेंस है उसी चीज का अगर परसेंटेज निकालोगे तो 100% आएगा। मतलब cost price अपने आप का तो 100% हो गया, लेकिन जब आप इसमें 37.5% माइनस करोगे यानी लॉस माइनस करोगे तो बचेगा कितना, 62.5। मतलब कहीं ना कहीं मुझे यहां पर 62.5% जो है ये कहीं ना कहीं हमारा हो जाएगा value for the percentage of selling price, क्योंकि 37.5% तो लॉस का हो गया, मतलब बचा कितना 62.5। फॉर्मूला यूज करोगे तो कहीं ना कहीं ऐसा आ जाएगा कि selling price जो है वो सीपी का 100 माइनस loss percentage जो कि 37.5 डिवाइडेड बाय 100 होता है। तो जो लोग फॉर्मूला यूज करना चाहते हैं वो ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेकिन मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि इनमें से सारे तरीके इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन क्वेश्चन डिटरमाइन करता है कि बेस्ट तरीका क्या है। एक सवाल को सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन इनमें से उसी तरीके को आप चुनिए जो आपको सवाल आसान कर रहा है, जो आपके कैलकुलेशन को आसान कर रहा है, ठीक है। तो यहां से इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा कहीं ना कहीं सीपी का 62.5 डिवाइडेड बाय 100। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। मल्टीप्लीकेशन फैक्टर यदि चाहिए तो सीपी में मल्टीप्लाई क्या करोगे, 0.67625, 625 मल्टीप्लाई करोगे। लेकिन जैसे ही आपने यहां 37.5% देखा तो इसका बेस्ट तरीका है रेशियो। बेस्ट तरीका क्या है, रेशियो है, क्योंकि परसेंटेज में ये चीज हम देख ही चुके हैं कि 37.5% का मतलब क्या है, तो 12.5 का टेबल आपको याद रखना है, ये है भाई 3/8, 3/8 है ये। और जैसे ही हमने देखा कि ये 3/8 है तो आप यहां पे डायरेक्टली क्या करेंगे, सीपीएसपी का रेशियो निकालेंगे, और ये सबसे बेस्ट तरीका है यहां पर इस तरीके को वैल्यू को हैंडल करने का। जब ये लॉस है, लॉस है इस केस में आपका प्रारंभिक मूल्य तो सीपी 8 हो जाएगा, जो कि इसका हर है डिनोमिनेटर, मतलब यहां पे कहीं ना कहीं आपका वैल्यू 8 cost price तो होगा, लेकिन selling price कैसे निकलेगा, तो इसके न्यूमरेटर को यानी 3 को 8 में से सब्ट्रैक्ट करना, यानी कि 8 में से 3 को सब्ट्रैक्ट करोगे तो वैल्यू जो बचा वो बचा 5 का। तो कहीं ना कहीं हमारा जो रेशियो है वो कहीं ना कहीं 8 अनुपात 5 होगा, ठीक है। इसमें एक चीज और ऐसा भी लिखा जा सकता है, ठीक है, कि यहां पर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कहीं ना कहीं इसको कट करके, वो मैं यहां पे लिख लेता हूं कि एसपी जो है वो क्या हो जाएगा, सीपी का, एसपी जो हो जाएगा सीपी का कितना, एसपी जो हो जाएगा सीपी का मल्टीप्लाइड बाय, आप इसको जैसे देखा कि 2/5 है तो यहां मल्टीप्लीकेशन फैक्टर 7/5 हो जाएगा, मतलब 1 प्लस 2/5 हो जाता है। यहां पर भी आप इसको ऐसा लिख सकते हैं कि कहीं ना कहीं एसपी जो है वो सीपी का कितना हो जाएगा, अगर यहां पर आपका जो रेशियो है, रेशियो अगर आपका 3/5 आया तो माइनस करने के बाद जो वैल्यू आएगा सीपी मल्टीप्लाइड बाय हो जाएगा यहां से 5/8 आएगा, क्योंकि यहां पर अगर 3/8 आ रहा है तो इसमें माइनस करोगे 1 माइनस 3/8 तो 5/8 आ जाएगा। तो इन सभी तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने काफी धीरे धीरे से आपको बताया कि कैलकुलेशन में जब हम क्वेश्चन देखेंगे तो सबसे पहली बात तो मैं आपको यहाँ पर अपने जहाँ पे मैं आपके एक्सप्लेनेशन की बात है वो मैं यहाँ पर सारी चीजों को इस तरीके से यूज करूँगा। तो यहाँ से आपको ये सारे नंबर्स जैसे मैंने बताया है, एक ही चीज को रिप्रेजेंट करने के अलग-अलग तरीके इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हमें यहाँ पर कहीं ना कहीं कैलकुलेशन को आसान करना है। तो कभी-कभी हम ये वाला फॉर्मेट भी यूज करेंगे, कभी-कभी हम इस वाले फॉर्मेट से भी सॉल्व करेंगे, रेशियो वाले अप्रोच से। तो सारे तरीके आपको पता जरूर होने चाहिए, ठीक है। चलिए, आशा करता हूं ये सारी बातें आपने नोट डाउन कर ली होगी। अब मैं आपको ले चलता हूं सवालों पर, क्योंकि सवालें जो है वो तो आसान है और इस पहले वीडियो में मैं कुछ basic level के सवाल लूँगा, सेकेंड वीडियो में थोड़े से मैं यहाँ पे डिफिकल्ट लेवल के सवाल लूँगा जो कि आसान ही होते हैं लेकिन देखने में कभी, कई बार लगता है कि डिफिकल्ट है, ठीक है। तो चलिए अब हम कुछ प्रश्न स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, ratio of cost price and selling price is eighteen is to seventeen, what is the loss percent. लागत मूल्य तथा विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य को कहीं कहीं लागत मूल्य भी कहा जाता है। लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात जो है कहीं ना कहीं अट्ठारह अनुपात सत्रह है, तो प्रतिशत हानि क्या है बतानी है। तो सिंपल सी बात है भाई, सीपीएसपी का रेशियो अगर आपको दे दिया जाए तो आप loss percentage तो निकाल ही सकते हैं, क्योंकि 18 पे खरीद के आप 17 पे बेच रहे हैं तो कहीं ना कहीं लॉस हो रहा है। और जब परसेंटेज लॉस की बात है यानी कि प्रतिशत हानि की बात है, तो आपको बस ये देखना है कि यहाँ पर आपको लॉस कितने का हुआ, 18 माइनस सत्रह यानी कि एक का लॉस हुआ, और कितने में, तो 18 में मल्टीप्लाइड बाय 100। एक बटे अट्ठारह का प्रतिशत मान 5.55% होता है, ये हमने परसेंटेज के पहले वीडियो में देखा हुआ है। तो कहीं ना कहीं ए जो है सवाल का सही उत्तर होगा। चलिए, आशा करता हूं ये आसान से सवाल से मैंने शुरुआत किया ताकि आपको समझ में आ जाए, आप फ्रेंडली हो जाए cost price selling price के साथ और profit percentage के साथ। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, selling price of 30 articles is equal to cost price of 25 articles, then find the profit और loss percentage. 30 वस्तु का विक्रय मूल्य 25 वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है, तो आपको लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करनी है। जब भी आपको इस तरीके का इक्वेशन दे दिया कि 30 वस्तु का selling price जो है ये 25 वस्तु के cost price के बराबर है, तो सिंपल सी बात है, डायरेक्टली क्या करेंगे हम, selling price को ले लेंगे 25 और cost price को ले लेंगे 30। बात समझ में आ रही है क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? क्योंकि देखिए सबसे पहली बात आप इसको काट लीजिए और सिंप्लीफाई हो सकता है। इसको यदि मैं सिंप्लीफाई करूँगा तो ये 5 बन जाएगा, ये 6 बन जाएगा, क्योंकि सिंप्लीफाई करने पर परसेंटेज पे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब अगर मैं इसे रीअरेंज करूँ तो रेशियो में, में, में भी मैंने आपको ये बातें बता के रखी है, 5 नीचे आ जाएगा तो selling price बटा 5 हो गया, और ये सीपी जो है कहीं ना कहीं 6 हो जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं सीपीएसपी का रेशियो जो है वो सिक्स इस टू फाइव का है, यानी 6 रुपए में खरीद कर आप इसको बेच रहे हैं 5 पर, यानी कहीं ना कहीं अब क्या होगा, लॉस होगा। तो यहाँ से भी आप ऐसे भी समझ सकते थे कि आपने खरीदा 30 पर और बेच रहे हो 25 पर, तो 5 का नुकसान हो रहा है 30 रुपए पर। या ऐसे भी कर सकते हैं कि 6 में खरीदा और 5 में बेचा। तो जब भी इस तरीके का इक्वेशन बना तो selling price वो होता है जो नंबर cost price के सामने है, और cost price वो होता है जो नंबर selling price के सामने है। यानी कुल मिलाकर यहाँ हानि हो रही है 1 की, और कितने में, तो 6 में, क्योंकि क्रय मूल्य पर ही प्रतिशत निकलता है, तो क्रय मूल्य आपका 6 का है, 1 की लॉस हो रही है 6 में, मल्टीप्लाइड बाय 100 कर लीजिए तो कहीं ना कहीं आपका sixteen two by three percentage होगा। तो परसेंटेज ये सारी कवर करके रखा हुआ है हमने कि वन बाय सिक्स का value sixteen two by three percent क्यों है, ये हमने परसेंटेज के वीडियो में कवर किया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, selling price जो आर्टिकल का ग्यारह by nine of its cost price है, तो आपको बताना है प्रॉफिट परसेंट। यानी selling price क्या है, सिंपल सी बात है, selling price जो दिया हुआ है वो cost price का कितना गुने है, ग्यारह बटे नौ गुने। यानी आप ऐसे लिख सकते हैं कि selling price बटे cost price जो वो क्या है, ग्यारह बटे नौ। यानी आपने किसी वस्तु को नौ रुपया पे खरीदा, आपने किसी वस्तु को नौ रुपए पे खरीदा, ये आपका रेशियो हो गया, और बेच रहे हो ग्यारह पर, मतलब कहीं ना कहीं आपको लाभ हो रहा है, अब अब प्रॉफिट हो रहा है। तो परसेंटेज प्रॉफिट किस कैसे निकलता है, तो एक्चुअल जो प्रॉफिट हुआ, दो रुपए का प्रॉफिट जो हुआ, डिवाइडेड बाय क्या, तो डिवाइडेड बाय नाइन, क्योंकि cost price है, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। एक बटे नौ का परसेंटेज वैल्यू क्या था, इलेवन पॉइंट वन वन, तो ये दो बाय नाइन है, मतलब twenty two point two two percentage का आपको यहां पर प्रॉफिट हो जाएगा। डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई? तीसरा सवाल क्लियर है। चलिए आसान आसान से सवाल मैंने लिए शुरुआती तौर पे। चलिए अब यहां से अट्ठारह दशमलव पांच सात पांच प्रतिशत का यदि लाभ होने पर सीपीएसपी का अनुपात क्या है आपको निकालना है। तो सिंपल सा है यहां पर सवाल कि 18.75% का प्रॉफिट होने पर आपको सीपीएसपी का रेशियो बताना है। तो कहीं ना कहीं 18.75 का वैल्यू जो है ये बस हमें पता होना चाहिए कि फ्रैक्शनल वैल्यू क्या है। 18.75% क्या है, तो ये है भाई three multiplied by six point two five percentage है। और 6.25 परसेंटेज का मतलब होता है एक बटा सोलह, मतलब कहीं ना कहीं ये क्या है, थ्री बाय सिक्सटीन है कि नहीं है, मतलब इस परसेंटेज का फ्रैक्शनल वैल्यू इतना है। कोई बच्चा ऐसा भी निकाल सकता है इसको साढ़े बारह percent, twelve point five percentage plus six point two five percentage, और ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव का मतलब एक बटा आठ, इसका मतलब वन बाय सिक्सटीन, इन दोनों को जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं यही आएगा। ये सारी चीजें मैंने आपको परसेंटेज के दौरान कवर करा के रखा है। तो डायरेक्टली अब यहां पर परसेंटेज यानी कि इसका जो फ्रैक्शनल वैल्यू है वो कितना है, वो है आपका थ्री बाय सिक्सटीन। मतलब सीपी और एसपी के रेशियो की यदि बात हो रही है तो सिंपल सी बात है कि इसका जो डिनोमिनेटर है वो आपका सीपी हो जाता है सोलह, और अगर यहां पे लाभ हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, तो क्या करना है, इस तीन को जोड़ देना, सोलह में तीन को जोड़ोगे तो कितना, उन्नीस। आपसे सवाल क्या पूछ रहा है, सीपीएसपी का रेशियो, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य, तो सोलह अनुपात उन्नीस सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, मैंने बहुत धीरे से आपको ये चीजें समझाई है, हालांकि ये इतना आसान है कि आप इसको फटाफट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बस आपको ये आना चाहिए कि परसेंटेज का फ्रैक्शनल वैल्यू क्या है। चलिए मैं धीरे धीरे करके क्वेश्चन के लेवल बढ़ाऊंगा, बताऊंगा, क्योंकि यहां पर मैंने शुरुआती तौर पे वो सवाल लिए हैं जो मैंने आपको कैलकुलेशन शुरुआत में बताया, उसको आप फ्रेंडली हो जाए अच्छे से, ताकि ये सारी बातें जो मैं यहाँ पे कर रहा हूं ये आपको अच्छे से समझ में आ जाए, इसलिए मैंने आसान सवाल लिए हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। On selling an article for इतना, a man bears a loss of इतना, what is the cost price. किसी वस्तु को इतने रुपए पर बेचने पर इतने प्रतिशत का हानि होता है तो उसका क्रय मूल्य क्या है। देखिए अब सबसे पहली बात, जब भी आप प्रॉफिट लॉस का सवाल देखते हैं। तो ये जो नंबर दिया है आइडेंटिफाई करिए अच्छे से क्या है। जब आपको बोला गया कि ये इतने पर बेचा जा रहा है, मतलब ये क्या है, ये कहीं ना कहीं selling price है कि नहीं, मतलब आपको यहां पर selling price दिया हुआ। दूसरी बात, आपको यहां पर एक प्रतिशत दी हुई है, ये प्रतिशत कौन सी वाली प्रतिशत है, लॉस का परसेंटेज है, ठीक। अब एट वन बाय थ्री का परसेंटेज वैल्यू होता है वन, फ्रैक्शनल वैल्यू होता है वन बाय ट्वेल्व, एक बटा ट्वेल्व होता है ये। मतलब सीपीएसपी का रेशियो सिंपल लैंग्वेज में कितना हो जाएगा, सीपी और एसपी का रेशियो यदि निकालना है तो बारह आपका क्रय मूल्य, इसमें एक को माइनस करना होगा क्योंकि लॉस हो रहा है, तो एक माइनस करने पर selling price कहीं ना कहीं ग्यारह हो जाएगा। इस ग्यारह का मान कितना है भाई, तो थ्री एटी फाइव रुपया है। और अगर ये थ्री एटी फाइव है तो अब रेशियो से आप समझ सकते हैं कि आपने यहां पर ग्यारह मल्टीप्लाई किया, पैंतीस मल्टीप्लाई किया, जो कि एक का मान हो जाएगा। अगर यहां पर पैंतीस मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसमें भी क्या करोगे, कहीं ना कहीं थर्टी फाइव मल्टीप्लाई करोगे, क्योंकि हमें यही तो करना था ना कि कहीं ना कहीं हमें क्या निकालना था, क्रय मूल्य निकालना था। तो बारह से इसको मल्टीप्लाई करोगे तीन सौ पचास प्लस सत्तर यानी कि चार सौ बीस रुपया जो है ये आपका cost price हो जाएगा यहाँ पर फोर ट्वेंटी रुपीज। तो ए इस सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। आशा करता हूं ये भी आपको समझ में आया होगा और कैसे हम इस चीज को हैंडल कर रहे हैं, परसेंटेज वैल्यूज को कैसे हैंडल कर रहे हैं, ठीक है, और इसका वैल्यू कैसे निकाल रहे हैं, ये सारी चीजें आपको समझ में आ-, आने लगी होगी। ये जो मैंने मल्टीप्लीकेशन फैक्टर वाली बात की है ये कहीं ना कहीं रेशियो में कवर्ड है, तो यहां पर मैं इस चीज को दोबारा रिपीट नहीं करूंगा। सारे लेक्चर्स को इसी तरीके से डिजाइन किया है कि अगर आप एक फ्लो में पढ़ेंगे तो सारी चीजें कनेक्टेड आपको दिखेंगी। अगला सवाल देखिए, on selling an article for this much a man gets a profit of this much, what is the cost price. Same pattern, तो इस सवाल को बताइए क्या होगा। अठारह सौ पचास रुपए में बेचने पर twenty three one by three percentage का कहीं ना कहीं लाभ हो रहा है, तो बताना है वस्तु की क्रय मूल्य क्या है। देखिए अब यहां से आपको twenty three one by three percentage बता दिया। अगर आपसे ये ब्रेक नहीं हो रहा है तो घबराने की कोई बात नहीं, आप इसको डायरेक्टली सिंप्लीफाई करिए कि यहां थ्री इंटू ट्वेंटी थ्री करने पर सिक्सटी नाइन होता है, सिक्सटी नाइन प्लस एक करोगे तो कितना आएगा, सत्तर बटा तीन प्रतिशत। और प्रतिशत का मतलब क्या है, बटा सौ, मतलब ये है सत्तर बटा तीन सौ, या मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूं कि ये सात बटा तीस है। ये है बेसिक तरीका कि अगर आपसे ये चीज ब्रेक नहीं हो रहा है तो आप इसको इस तरीके से भी ब्रेक कर सकते हैं, ठीक। या आप ऐसा भी इसको ब्रेक कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं अगर मैं इसे ऐसा देखूं, क्या है ये thirty three one by three percentage minus दस परसेंट ऐसा लिख सकते हैं। और thirty three one by three percentage का मतलब एक बटा दस तीन होता है, दस परसेंटेज का मतलब एक बटा दस होता है। तो आप यहां पर नीचे एलसीएम लेंगे तो कहीं ना कहीं तीस आएगा, थर्टी, और ऊपर दस माइनस तीन करोगे तो कहीं ना कहीं सात बटा तीस। तो आप ऐसे भी तोड़ सकते हैं यदि आप इसको रीड कर सके इस तरीके से, या फिर अगर आपको ऐसा ब्रेक करना नहीं आ रहा है तो पूरा सिंप्लीफाई करके फ्रैक्शनल परसेंटेज निकालिए, और परसेंटेज का मतलब बटा सौ होता है तो बटा सौ करके भी आप सात बटे तीस तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो तरीके बहुत सारे हैं कि इसका फ्रैक्शनल वैल्यू सात बटे तीस है, ये डिटरमाइन करना, ठीक है। तो जैसे ही आपने ये डिटरमाइन कर लिया कि इसका फ्रैक्शनल वैल्यू क्या है, सात डिवाइडेड बाय थर्टी है, अब आपसे यहाँ पर सीपी और एसपी में आपको ये दिया है selling price का वैल्यू। तो मैं पहले ये, ये जानता हूं कि अगर मेरे पास फ्रैक्शनल वैल्यू है परसेंटेज प्रॉफिट या परसेंटेज लॉस का, तो वहां से सीपीएसपी का रेशियो हम निकालना जानते हैं। तो अगर यहां पर बोला गया कि ये जो लाभ है, लाभ का प्रतिशत है, मतलब 30 रुपया का आपने खरीदा होगा और 7 का आपको प्रॉफिट हुआ होगा, तो 37 का आपको ये वैल्यू पड़ा होगा। इस 37 का वैल्यू कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, 1850 रुपया। और 1850 कैसे बना, 37 में 5 गुणे करने पर 185 होता है, यानी 5 और एक जीरो और मतलब 50 से आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो क्रय मूल्य में भी क्या करना होगा, इसको भी 50 से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि 1500 रुपया जो है कहीं ना कहीं इसका क्रय मूल्य यानी कि cost price निकल के आ जाएगा। तो इस सवाल का सही उत्तर जो है वो कहीं ना कहीं डी ऑप्शन होगा। क्लियर, बातें समझ में आ गई। चलिए सिक्स्थ नंबर का क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है books are bought at price of 250 rupees to 415 are sold at ranging from 375 to 530. What is the greatest possible profit that can be made in selling 25 books? यानी देखिए 250 रुपया से लेकर 415 रुपए के बीच में मूल्यों पर किताबों को खरीदी जाती है और साथ में 375 से 530 के रेंज में इनको जो है हम बेचते हैं। तो 25 किताबों को बेचने पर अधिकतम लाभ कितना हम कमा सकते हैं। देखिए लाभ को अधिकतम होने का मतलब क्या है, लाभ का मतलब यानी कि प्रॉफिट का डेफिनेशन आप लोग जानते हैं। प्रॉफिट का डेफिनेशन होता है भाई selling price minus cost price. तो आपका selling price जितना ज्यादा बड़ा होगा और आपका cost price जितना ज्यादा छोटा होगा उतना ही आपका लाभ बड़ा हो जाएगा, क्योंकि आप cost price को माइनस करते हैं selling price. तो इस वैल्यू को जितना बड़ा करेंगे उतना अच्छा है, इस वैल्यू को जितना छोटा करेंगे उतना अच्छा है आपके लाभ को कमाने के लिए। अब यहां पे कहीं ना कहीं बोला गया है कि प्राइस को खरीदा जाता है इस रेंज में, यानी cost price का जो रेंज दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, ढाई सौ रुपया से ढाई सौ रुपया से चार सौ पंद्रह रुपया तक। और selling price का जो रेंज दिया हुआ है वो बोल रहा है 375 से 530 रुपया तक। मतलब कि एक एक बुक का रेंज ये है। तो मतलब एक बुक में मैक्सिमम प्रॉफिट जो आप कमा सकते हैं वो क्या होगा, आपको इसमें से cost price को सबसे छोटे से छोटा लेना होगा और selling price को ज्यादा से ज्यादा बड़ा लेना होगा, तभी जाके आपका अधिकतम यानी मैक्सिमम प्रॉफिट होगा यहाँ पे। तो यदि मैं मैक्सिमम प्रॉफिट की बात करूं, एक बुक में मैक्सिमम प्रॉफिट क्या होगा, तो 530 रुपया, 530 रुपीस, ठीक है, 530 रुपया माइनस ऑफ कहीं ना कहीं 250 रुपीस, मतलब आप इसको देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं वैल्यू क्या आ जाएगा, 280 रुपया का प्रॉफिट हो जाएगा एक बुक में। अगर 280 रुपया का प्रॉफिट एक बुक में हो रहा है तो अगर आपसे यहां पर 25 किताबें बोली गई तो टोटल जो प्रॉफिट होगा, टोटल प्रॉफिट क्या हो जाएगा, टोटल प्रॉफिट यदि आपको निकालना है तो टोटल प्रॉफिट हो जाएगा यहां पर 280 मल्टीप्लाइड बाय 25। और 25 से मल्टीप्लीकेशन का एक बहुत बेहतरीन तरीका है कि आप इस 25 को लिख दीजिए सौ बटे चार, सौ बटे चार, क्योंकि सौ बटे चार का मतलब क्या होता है, सौ बटे चार का मतलब यही होता है कि 25, ठीक है। तो यहां पर ज्यादा आसान है कि 4 से डिवाइड कर लिया जाए, क्योंकि 4 से डिवाइड करने पर ये वैल्यू 70 बन जाएगा और कहीं ना कहीं 7000 हो जाएगा। समझ में आ रहा है इस कैलकुलेशन को कैसे सिंप्लीफाई करना है। 25 से मल्टीप्लाई था तो मैंने देखा कि 25 का मतलब तो सौ बटा चार होता है, 4 से मैं इसे काट दूंगा तो कहीं ना कहीं 70 आ जाएगा, तो 70 इंटू सौ करने पर 7000 वैल्यू आ रहा है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है, a vendor sells coconut for rupees forty and suffers 15% loss. If he wants to make 36% profit then what is the price he should sell it. एक विक्रेता जो है वो 40 रुपए में नारियल बेचता है तो उसे 15% की हानि हो रही है। अब इतने का नुकसान हो रहा है, यदि उसे 36% का लाभ अर्जित करना है तो उसे किस कीमत पर बेचा जाना चाहिए, ये आपको निकालने को कहा जा रहा है। अब देखिए यहां से सिंपल सी बात है कि आपको पहले वाले केस में 15% का लॉस हो रहा है, दूसरे वाले केस में कहीं ना कहीं 36% का प्रॉफिट हो रहा है। मतलब सीपी और एसपी की यदि मैं बात करूं तो पहले वाले केस में यदि 100 रुपए मेरा cost price है तो selling price कितना हो जाएगा, अगर आपको यहां 15% का लॉस हो रहा है मतलब माइनस पंद्रह करोगे, माइनस पंद्रह करने पर 85 मेरा selling price आ जाएगा। दूसरे वाले केस में जहां 36% का प्रॉफिट कमाना है तो 36 प्लस होगा तो ये 136 हो जाएगा। तो सवाल में आपसे बोला गया कि जब 15% का प्रॉफिट हो रहा था तो उसको 40 रुपए पर बेचा जाता था, बेचा, बेचा जा रहा है। तो हमेशा आइडेंटिफाई करिए कि यहां जो वैल्यू दिया है वो क्या दिया है। ये 40 रुपया वो बेचने वाला दाम है जब आप 15% का हानि पर आप इस वस्तु को बेच रहे हैं। तो 15% के लॉस पर बेचने का मतलब 100 में खरीदा, 15 माइनस किया तो 85 आया। इस 85 का वैल्यू कहीं ना कहीं दिया हुआ है रुपीज फोर्टी। अब आपको यह डिटरमाइन करना है कि अगर आप इसको यानी कि 36% के प्रॉफिट पर बेचते हैं, 36 रुपए ज्यादा पर बेचते हैं, तब आपका selling price क्या है ये बताना है। मतलब सवाल में आपको 136 का वैल्यू निकालना है। तो ये तो हम पहले से करते आ रहे हैं कि अगर 85 का मा-, मान इतना है तो 136 का मान कितना है बताइए। तो सिंपल सी बात है, 40 डिवाइडेड बाय 85 ये हो जाएगा एक यूनिट का वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय कहीं ना कहीं 136 करेंगे। अब देखिए यदि आपको क्रय मूल्य निकालना होता तो इस 136 की जगह हम क्या करते हैं, 100 से मल्टीप्लाई करते हैं, क्योंकि 100 हमारा क्रय मूल्य है। लेकिन क्योंकि हमको बेचने का दाम निकालना है कि 36% अर्जित करना चाहता है तो किस कीमत पर बेचनी चाहिए, तो कहीं ना कहीं हमसे इसका मान पूछ रहा है, ठीक। तो हम यहां पर 136 को, तो जो चीज पूछ रहा है वो यहां मल्टीप्लाई होगा। पहले आप एक का मान निकाल दीजिए, चालीस बटा एटी फाइव, ये एक का मान है कि एक यूनिट बराबर इतना रुपया। तो हमसे 136 यूनिट का वैल्यू पूछ रहा था, इसलिए 136 से इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं। चलिए ये सारी चीजें मैंने आपको रेशियो में भी समझाया है डिटेल में। अब यहां से इसको सॉल्व करेंगे 17 से 5 बार, ये जाएगा 17 से कहीं ना कहीं 8 बार, ठीक।
अब इसको सॉल्व करेंगे तो कहीं ना कहीं 5 से कटेगा ये 8 बार, तो 8 इंटू एट कितना हो गया, तो 64 रुपया हो गया। मतलब 36% का प्रॉफिट कमाने के लिए उसको कहीं ना कहीं 64 रुपया पर बेचना पड़ेगा, तभी जाके वो 36% का प्रॉफिट कमा पाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। यहाँ दिया हुआ है by selling an iPod for 9100 a man gains 30%, if he sells it for 7800 then what is his profit और loss percentage. तो देखिए यहां पर दिया हुआ है कि किसी आईपॉड को इतने रुपया पर जब बेचता है कोई व्यक्ति तो उसे 30% का लाभ होता है। अगर इतने रुपया पर बेचेगा तो उसे कितने का लाभ या हानि होगा, ये हमें निकालना है। तो सिंपल सिंपल सी चीजें यहां पर दी हुई है, सारी चीजों को आइडेंटिफाई करिए कि ये भी एक selling price है। कब वाला selling price? जब 30% का प्रॉफिट हो रहा है। ये भी एक selling price है। तो पिछले सवाल में आपको ये निकालने को कहा गया था और आपको बताया था कि प्रॉफिट परसेंट इतने का, लेकिन इस सवाल में ऐसा नहीं है। इस सवाल में आपको बोल रहा है कि इतने पर अगर बेचोगे तो कितने का प्रॉफिट या लॉस होगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं। सीपी एसपी, जब आपको 30% का प्रॉफिट हो रहा है, पहले आपको कितने का, 30% का प्रॉफिट हो रहा है, यानी 30% बढ़ाना। 30% का मतलब होता है 3/10, मतलब अगर मैं इसे 10 ले लूं तो कहीं ना कहीं 13 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, 13 हो जाएगा। और इस 13 का वैल्यू दिया हुआ है 9100, मतलब कहीं ना कहीं इसमें मल्टीप्लाइड बाय 700 हो रहा है, मल्टीप्लाइड बाय 700 हो रहा है, 700, 700। तो cost price एक्चुअली है कितना, मतलब कि कहीं ना कहीं cost price क्या है, इसमें भी 700 मल्टीप्लाई कर दूंगा तो कहीं ना कहीं 7000 रुपए cost price हो जाएगा। और अब ये कह रहा है कि आप इसको 7800 रुपए में बेचेंगे। जब आप बताइए कि जब 7000 रुपए में किसी चीज को आप खरीद रहे हो और बोल रहा है कि अब आप इसको कितने पर बेचते हैं, 7800 रुपए पर बेचते हैं, तो क्या होगा, प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? सिंपल सी बात है, प्रॉफिट होगा। तो जहां जहां आपको लॉस दिख रहा है उस चीज को तो सीधा सीधा माइनस कर दीजिए, हटा दीजिए। अब जैसे ही मैंने देखा कि 800 का प्रॉफिट है, कितने का प्रॉफिट है, 800 का प्रॉफिट है। क्या ये 800 7000 के 10% से ज्यादा है कि 10% से कम है? क्योंकि एक ऑप्शन 10% से ज्यादा है, दूसरा ऑप्शन 10% से कम है। तो कहीं ना कहीं यहां पर आप देख रहे हैं इसका 10% 700 होता है और 10% से ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है, तो आंसर क्या होगा, यही वाला होगा। पूरा सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है। हालांकि आप देख सकते हैं परसेंटेज प्रॉफिट निकालना है, पूरा निकालिए। ये हो जाएगा 800 डिवाइडेड बाय 70 या 7000 इंटू 100, तो कहीं ना कहीं ये दो जीरोस कट जाएंगे और एक साथ इससे कट जाएगा। तो कहीं ना कहीं बताइए 11 से जाएगा 77 बार, 3 का रिमाइंडर बचा बटे 7%, तो ये पूरा हो गया। लेकिन सॉल्व करने की आवश्यकता क्या है, जब पता चल गया 800 का प्रॉफिट हो रहा है इसमें, तो लॉस वाले तो एलिमिनेट हो गए। अब प्रॉफिट में दो ऑप्शन में आप फंस रहे थे, एक 10% से ज्यादा है, दूसरा 10% से कम है। तो मैंने ये देखा भाई 10% इसका कितना है, आठ सात सौ है, और प्रॉफिट कहीं ना कहीं 700 से ज्यादा हो रहा है तो 10% से ज्यादा वाला ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा। तो ये छोटी-छोटी सी कैलकुलेशन ट्रिक है जिसमें कि हमें पूरा कैलकुलेशन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। एग्जाम में स्पीड तभी बढ़ेगा जब आप पेन को कम चलाना चालू करें, और यही कुछ तरीके हैं जहां से आपके पेन जो है वो कम चलना चालू होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो अगर पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको सही टाइम पे मिलते रहें। और आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है कि हम आपको और बेहतर कंटेंट और बेस्ट क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करें जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। चलिए आगे बढ़ेंगे यहां से। A man sells a mobile phone at a loss of 10%. If he sells it for this rupees more, he will get a profit of 5%. एक आदमी जो है 10% के हानि पर मोबाइल फोन बेचता है, यदि बोला गया इसे 1350 रुपए ज्यादा मूल्य पर बेचे तो उससे 5% का लाभ होगा। तो बताना क्या है कि लागत मूल्य क्या है। देखिए कहीं ना कहीं यहां पर आपको समझना होगा कि cost price अपने आप में 100% होती है, 100% होता है। जब आप यहां पर इसको 10% के हानि पर बेच रहे थे तो सीपी में, सीपी जो है कहीं ना कहीं 100% होता है। जब आप उसको 10% के लॉस पर बेचेंगे यानी आपका जो selling price यहां है 90% होगा, ये आपका selling price होगा लॉस वाला। और इसको ही जब आप यहां से प्रॉफिट पर आएंगे तो कहीं ना कहीं selling price आपका आ जाएगा 105% का selling price, जब आप 5% के प्रॉफिट पर आएंगे। और इसमें दिया हुआ है कि इन दोनों में जो डिफरेंस है, इन दोनों में जो डिफरेंस है, ये प्रॉफिट वाला selling price है, इन दोनों में जो डिफरेंस है वो कितने का है, तो इन दोनों का जो डिफरेंस है कहीं ना कहीं आपका दिया हुआ है कि इन दोनों में जो डिफरेंस है वो है रुपीज 1350 का। और 1350 में आपके परसेंटेज में कितना डिफरेंस है ये भी आप देख सकते हैं कि यहां 90 है तो यहां पर 105 है, मतलब कहीं ना कहीं 15% का डिफरेंस है इन दोनों में। तो 15% बराबर इतना है। अब सिंपल सी बात है कि भाई 15% का वैल्यू यदि दिया हुआ है सवाल में 1350, तो क्या आप 100% का वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। अगर यहां पे 90 मल्टीप्लाई हुआ, परसेंटेज में 90 मल्टीप्लाई करने से रुपया का वैल्यू आया, तो 100 में भी 90 मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कहीं ना कहीं जो है 9000 रुपया जो है ये आपका cost price आ जाएगा। सिंपल सी बात है, B is the correct answer. Clear, बात समझ पाए? पांच परसेंटेज, दस परसेंटेज की हानि का मतलब cost price अपने आप में 100% होता है, इसमें 10% माइनस करोगे तो selling price के लिए 90% बचेगा, और प्रॉफिट जब कमाना है 5% का तो selling price में कहीं ना कहीं 105% हो जाएगा। और बोल रहा है कि इसमें से 1350 रुपए ज्यादा बढ़ाने पर, यानी कि टोटल 15% का वैल्यू इतना है, 15% इतना मतलब 90 गुना, तो 100% में 90 गुना करोगे तो कहीं ना कहीं 9000 रुपया आ जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल है, on selling 33 articles a person incurred a profit equal to cost price of 3 articles, what is the profit percentage. किसी वस्तु को जब बेचा जाता है, 33 वस्तुओं को जब बेचा जाता है तो कहीं ना कहीं बोल रहा है कि 3 वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर आपका लाभ होता है, आपको लाभ प्रतिशत बताना। देखिए इस सवाल में जब भी इस तरीके का प्रश्न आया तो आप क्या करेंगे, cost price को 1 रुपया ले लेंगे। सबसे बेस्ट तरीका यही है। हमको क्या पता है भाई, हमको पता है कि cost price में जब प्लस प्रॉफिट करते हैं तो selling price आता है, यानी कि कहीं ना कहीं क्रय मूल्य में, क्रय मूल्य में जब हम लाभ को जोड़ते हैं तो क्या आता है, विक्रय मूल्य आता है। ये हमने देख लिया कई बार, ठीक है, ये हमने देख लिया कई बार। अब मैं कह रहा हूं कि आप 1 रुपए को मान लीजिए कि क्रय मूल्य क्या है, 1 रुपया है, तो 33 आर्टिकल जब खरीदोगे तो क्रय मूल्य कितने का आएगा, 33 का आएगा। ये आपका क्रय मूल्य हो गया। इसमें आप क्या जोड़ते हैं, तो प्लस का प्रॉफिट जोड़ते हैं, तो आपका क्या आता है, तो भाई selling price आता है। अब आप खुद बताइए कि यहां प्रॉफिट कितने का हो रहा है। आपको बताया गया कि 33 आर्टिकल को जब बेचते हैं, यानी कि आपने खरीदा भी 33 आर्टिकल होगा, 1 रुपए मान लेते हैं इसका क्रय मूल्य, क्योंकि आपको जो लाभ दिया हुआ है वो 3 वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर दिया है। तो जब 3 वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर आपका लाभ है तो मैं क्रय मूल्य को 1 रुपया मान लूंगा, तो मेरा जो यहां पर लाभ होगा वो 3 रुपए का होगा, यानी कहीं ना कहीं selling price आ जाएगा 36 का। हम अब ये बात जानते हैं कि सीपी और एसपी का रेशियो लेने पर कोई चेंज नहीं होता, मतलब 11 आपका सीपी है तो 12 आपका एसपी है, मतलब जो प्रॉफिट हो रहा है वो 1 रुपए का हो रहा है। तो परसेंटेज प्रॉफिट आप लोग को आ गया होगा समझ में कि परसेंटेज प्रॉफिट कितना है, 1 का प्रॉफिट हो रहा है, 11 के cost price में मल्टीप्लाइड बाय 100 करोगे तो कहीं ना कहीं बी सवाल का उत्तर होगा नौ एक बटे ग्यारह प्रतिशत, ठीक है, इतने परसेंटेज का आपको प्रॉफिट होगा इसके। क्लियर है? चलिए अगला सवाल है यहां पर, selling 33 articles a percent incurred a loss equal to selling price of 3 articles, what is the loss of loss percentage आपको निकालना है। देखिए यहां थोड़ा सा चेंज है, कंफ्यूजन हो जाता है यहां पर, ठीक है, सेम पैटर्न है, बस यहां पर छो-, छोटा सा चेंज कर दिया तो आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना है। 33 वस्तु बेचने पर 3 वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, तो यहां पर हानि प्रतिशत क्या बताना है। तो देखिए यहां पर अब क्या हम देखेंगे कि cost price में हमें क्या पता है भाई, हमें यह पता है कि cost price में यानी कि क्रय मूल्य में जब लॉस को माइनस करते हैं तो आता है selling price, यानी हमें यह पता है कि क्रय मूल्य में जब हम हानि को माइनस कर देंगे तो कहीं ना कहीं यहां पर क्या आ जाएगा, विक्रय मूल्य आ जाएगा, यही पता है हमें, ठीक है। मतलब कि अगर मैं यहां से विक्रय मूल्य को 1 रुपया मान लूं, विक्रय मूल्य को 1 रुपया मानेंगे तो कहीं ना कहीं 33 आर्टिकल बेचने पर 33 रुपया आएगा।
क्लियर। और आपने यहां पर कुछ क्रय मूल्य में माइनस का लॉस करने के बाद इतना कमाया होगा, मतलब लॉस कितने का है तो तीन आर्टिकल के विक्रय मूल्य के बराबर, selling price ऑफ तीन आर्टिकल। अब मैंने क्या माना है कि एक आर्टिकल का विक्रय मूल्य एक रुपया माना है, तो तीन आर्टिकल का विक्रय मूल्य तीन रुपया हो जाएगा, मतलब यहां तीन माइनस हुआ। अब समझिएगा इस बात को, cost price में माइनस लॉस करने पर इतना है, मतलब एक्स में माइनस थ्री करने पर थर्टी थ्री आया, मतलब ये वाला एक्स जो है वो कहीं ना कहीं थर्टी सिक्स होगा। तो लॉस वाले केस में ये समझना होगा आपको कि selling price में इतना जोड़ने के बाद cost price निकलता है, मतलब ये जो है आपने इसको खरीदा होगा छत्तीस रुपया पे, थर्टी सिक्स रुपया, ठीक। यही वाले क्वेश्चन में गलती होने के चांसेस भी होती है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है, लेकिन अगर आप थोड़ा चौकन्ना रहेंगे तो गलती होने की कोई चांस नहीं है। सीपी और एसपी का जो अनुपात है वो कितना है भाई, बारह का और ग्यारह का, मतलब बारह पे खरीद के आप ग्यारह पर बेच रहे हैं, मतलब अब आपका loss percentage निकल जाएगा यहां से। परसेंटेज लॉस जो है वो क्या है, वो है एक का लॉस, एक का लॉस कितने में, बारह में, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करोगे तो कितना आ जाएगा, आठ एक बटे तीन प्रतिशत, eight one by three percentage. ये सारी परसेंटेज वैल्यूज हमने पहले वीडियोस में परसेंटेज में कवर किया है, ठीक है। चलिए आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है। अगला सवाल दिया हुआ है, loss incurred by selling an article for 600 is equal to profit gain by selling the same article for 1000, then what is the cost price of the article. किसी वस्तु को 600 रुपए पर बेचने पर उतने का ही हानि होता है जितने का इसको 1000 रुपए पर बेचने पर होता है लाभ। तो आपको बताना है विक्रय, इसका क्रय मूल्य क्या है। देखिए जब भी आपको दिया हुआ है सवाल में कि जिस वस्तु को जितने पर बेचने पर जितने का हानि हो रहा है और दूसरे वैल्यू पर बेचने पर जितने का लाभ हो रहा है, अगर ये दोनों इक्वल है तो डायरेक्टली आपका सीपी क्या होता है, इन दोनों को जोड़ देना, 600 प्लस 1000 बटे दो यानी कि 800 इसका क्रय मूल्य हो जाएगा। सवाल का उत्तर ये है, ठीक है। ये तो हो गया नॉर्मल ट्रिक। अब समझेंगे कि नॉर्मल तरीके से कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहली बात, cost price में हमको दो चीजें पता है। एक तो इसमें जब हम प्रॉफिट जोड़ते हैं तो एक selling price आता है। दूसरी बात हमें यह भी पता है कि इसमें जब हम लॉस माइनस करते हैं तो भी एक selling price आता है। अब जब लॉस हो रहा था तो selling price 600 रुपया का है और जब प्रॉफिट हो रहा था तो selling price यहां पे कहीं ना कहीं 1000 रुपए का। मान लेते हैं कि यहां पर एक्स रुपया का लॉस हुआ, यानी कि यहां पर cost price में एक्स माइनस करने से ये वैल्यू आया, तो प्रॉफिट भी तो उतना ही हो रहा है, यानी एक्स का प्रॉफिट हो रहा है। तो आपको ये चीज समझना होगा कि cost price में एक्स माइनस करने पर जो लॉस है तो selling price 600 आया, और इतने ही जितने का लॉस था उसी को अगर प्रॉफिट में बदल दिया जाए तो cost price में इतना वैल्यू जोड़ने पर आपका 1000 आ रहा है। सवाल यही दिया है कि यहां जितने का लॉस है वहां उतने का प्रॉफिट है। मतलब कहीं ना कहीं आप इस चीज को समझिए कि यहाँ से जब मैं इस चीज को बढ़ाना चालू करूँ, इस चीज को बढ़ाना चालू करूँ तो x से बढ़ाऊँगा तो cost price तक पहुंचूँगा, इसको एक बार और x से बढ़ाऊँगा तो यहाँ पर इस वाले selling price तक पहुंचूँगा। मतलब यहाँ से इस वैल्यू और इस वैल्यू का जो अंतर है वो कहीं ना कहीं x plus x यानी 2x के बराबर होगा। 2x के बराबर क्या है तो एक हजार माइनस छह सौ, मतलब ये जो है कहीं ना कहीं 400 के बराबर है। मतलब ये जो x है, x का मान कितना हो जाएगा तो दो चार सौ बटा दो, जो कि हो जाएगा दो सौ रुपया। मतलब इस केस में जो प्रॉफिट है वो भी दो सौ रुपया और इस केस में जो लॉस है वो भी दो सौ रुपया। और जब भी आपको selling price और लॉस दिया है तो आप समझ चुके हैं कि इसको जोड़ने पर आपका cost price आ जाएगा आठ सौ रुपया, या फिर आपको प्रॉफिट और selling price दिया है तो एक हजार में दो सौ माइनस करोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपका आठ सौ रुपया है। तो दोनों तरीके से आप यहाँ पे प्रॉफिट माइनस करके आठ सौ निकाल सकते हैं या selling price में दो सौ जोड़कर आपका आठ सौ निकाल सकते हैं। तो ये हो गया बेसिक तरीका, इससे भी आप देख सकते हैं उत्तर जो है कहीं ना कहीं डी ऑप्शन आ जाएगा। क्लियर? चलिए अगला सवाल देखेंगे। यहां से दिया हुआ है कि loss incurred by selling an article for this much is 37.5% more than the profit gain by selling the same article for 9999. What is the cost price? Same pattern का सवाल है, लेकिन यहाँ पर जो है वैल्यू थोड़ा सा चेंज कर दिया। यहाँ loss equal to selling profit नहीं बताया गया, यहाँ आपको बोल रहा है कि लॉस और प्रॉफिट जो है वो कहीं ना कहीं इसमें 37.5% ज्यादा है लॉस वाले केस में। तो आइए इसको भी समझते हैं, घबराने की कोई बात नहीं। यहाँ दिया हुआ है वस्तु जो है इसको इतने रुपए पर बेचने पर होने वाला जो नुकसान है, इतने रुपए पर होने वाले वस्तु को बेचने पर प्राप्त लाभ से 37.5% अधिक है, तो वस्तु की लागत मूल्य क्या है बताना है। तो देखिए कहीं ना कहीं cost price में, cost price में हमें यह बात पता है कि cost price में जब प्रॉफिट को जोड़ा जाता है, यदि मैं यहाँ से प्रॉफिट को जोड़ूं तो एक selling price आएगा, ठीक है। यहाँ से यदि मैं इसको लॉस को माइनस करूँ तो भी एक selling price आएगा। क्लियर? लेकिन यहाँ बोला गया कि आपका जो लॉस हो रहा है इस केस में वो इससे 37.5% ज्यादा है, 37.5% ज्यादा है। 37.5% को रिप्रेजेंट करने का सबसे बेस्ट तरीका आप लोग जानते हैं, इसका मतलब होता है three by eight, three by eight मतलब ये अगर 8 यूनिट का है तो ये 3 ज्यादा होगा, मतलब ये 11 यूनिट का होगा लॉस। क्लियर है? 37.5% को कैसे हैंडल करना है, थ्री बाई एट इसका फ्रैक्शनल वैल्यू है, और जैसे ये थ्री बाई एट है मतलब प्रारंभिक मूल्य 8 होगा, प्रॉफिट जो है लॉस कहीं ना कहीं प्रॉफिट से इतना ज्यादा था तो प्रॉफिट इसका डिनोमिनेटर हो जाएगा और लॉस जो है कहीं ना कहीं 11 यूनिट का होगा। तो मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने का, के लिए ऐसा लिख लेता हूँ कि अगर ये आठ एक्स का प्रॉफिट है, यहाँ पर एट एक्स का प्रॉफिट है, तो कहीं ना कहीं ग्यारह एक्स का नुकसान भी है यहाँ पर, और नुकसान वाला selling price 5249 दिया हुआ है, और कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रॉफिट वाला selling price जो है 9999 दिया हुआ है। तो कहीं ना कहीं इन दोनों का जो डिफरेंस है वो 11 प्लस आठ एक्स, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो टोटल डिफरेंस है उन्नीस एक्स के बराबर होगा, और उन्नीस एक्स के बराबर क्या है तो nine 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 minus five two four nine, तो यहाँ से nine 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 minus of five two four nine करना होगा।
और जैसे ही आप देखेंगे इसका डिफरेंस कितना आ रहा है, 9 में से 9 गया तो 0, 9 में से 4 गया तो 5, 9 में से 2 गया तो 7 और 9 में से 5 गया तो 4 बचा। x का मान हो जाएगा इसके बटे में 19, क्योंकि ये 19x का मान है। 19 से काटोगे तो कहीं ना कहीं दो बार कटेगा 38 से, और फिर 9 आ रहा है, 95 पांच बार कटता है, यानी 250 हो गया, ठीक, 250 हो गया। अब जहां से आप यहाँ पे कैलकुलेट करना चाहते हैं, जो ज्यादा आसान है वहां पे जाइए। जैसे मुझे पता चल रहा है आठ एक्स कैलकुलेट करना ज्यादा आसान है, क्योंकि अगर x इतना है तो आठ एक्स कितना हो जाएगा, आठ एक्स का मान हो जाएगा 2000 रुपया। मतलब अगर ये 2000 है, मतलब यहां आपका प्रॉफिट 2000 रुपया था, तो अगर प्रॉफिट इतना है मतलब cost price में 2000 जोड़ने पर इतना आया होगा, तो इसमें से 2000 माइनस करोगे तो कहीं ना कहीं cost price जो है वो 7999 का रहा होगा क्रय मूल्य। क्लियर है, बात समझ में आ गई कैसे इसको हैंडल करना है इस तरीके के सवाल को। ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर। क्लियर, बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। 15 नंबर का सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, ratio of the loss incurred by selling an article for this much and profit gain by same article by selling the same article for this much is fifteen is to thirteen, then the selling price of the article when it is sold for twelve percentage आपको बताना है। सिमिलर पैटर्न का सवाल है, लेकिन अब आपको cost price नहीं निकालना है, आपको बताना क्या है कि बारह परसेंटेज के लाभ पर बेचने पर क्या विक्रय मूल्य होगा, ये हमें निकालना है यहाँ पर। तो किसी वस्तु को जब इतने रुपए पर बेचते हैं तो प्राप्त हानि जो है और उस अनुपात, उसका अनुपात पूछ रहा है five three nine double zero पर बेचने पर जो लाभ है उसके साथ का अनुपात आपका पंद्रह अनुपात तेरह का है। अब बारह परसेंटेज के लाभ पर बेचने पर इसका विक्रय मूल्य क्या है ये हमें बताना है। तो देखिए कहीं ना कहीं सीपी जो है ये नहीं दिया है आपको, तो सीपी यहाँ पे लिख लेते हैं बीच में। इसमें जो लाभ हो रहा है, प्रॉफिट जो हो रही है, इस पर बेचने पर एक selling price आएगा और यहां से जो लॉस हो रहा है इस पर बेचने पर एक और selling price आएगा। लॉस वाला जो selling price है वो है forty five thousand five hundred और प्रॉफिट वाला जो selling price है वो है fifty three thousand nine hundred। और बोला क्या है कि आपको जो लॉस है, जो लॉस है और जो प्रॉफिट है, लॉस और प्रॉफिट का इनका जो है रेशियो इलेवन is to thirteen है। मतलब यहां अगर पंद्रह एक्स का लॉस है तो यहां तेरह एक्स का प्रॉफिट है। तो आप इन दोनों को जोड़ेंगे कि यहां से लेकर यहां तक का जो डिफरेंस है वो पंद्रह प्लस तेरह जो है वो कहीं ना कहीं अट्ठाईस एक्स के बराबर होगा। और ये किसके बराबर है, तो five three nine double zero minus of four five five double zero, इन दोनों के बराबर होगा। तो देखिए नौ सौ में से पांच सौ गया तो चार सौ बचा, और तिरपन में से पैंतालीस घटाओगे तो कहीं ना कहीं तीन और पांच यानी एटी फोर आ रहा है। ये अगर ट्वेंटी एट एक्स के बराबर है तो अट्ठाईस इसको काट देगा तीन बार, यानी कि एक्स का मान जो है कहीं ना कहीं तीन सौ है, थ्री हंड्रेड। अब आपको जहां से पसंद आ रहा है वहां से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं पंद्रह का वैल्यू निकालूं तो कहीं ना कहीं पैंतालीस आ जाएगा, ये फोर्टी फाइव, मतलब कहीं ना कहीं यहां जो लॉस हो रहा है इस वाले केस में, यहां से लेकर यहां तक का जो लॉस है वो आपका बन जाएगा फोर्टी फाइव हंड्रेड का। और फोर्टी फाइव हंड्रेड जैसे ही मैं इसमें जोड़ूंगा तो कहीं ना कहीं ये पचास हजार बन जाएगा cost price. यदि पचास हजार cost price है तो यहां पर cost price निकालने को नहीं कहा गया है, तो पचास हजार यहां पर मार्क करने की गलती मत करना, क्योंकि यहां cost price नहीं पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है भाई वस्तु को बारह परसेंटेज के प्रॉफिट पर बेचने पर कितने का प्रॉफिट, क्या आएगा वैल्यू, ये आपको निकालना है। तो कहीं ना कहीं आपको जो वैल्यू निकालना है इसका बारह परसेंटेज बढ़ाने के बाद जो वैल्यू आ रहा है वो निकालना है। बारह परसेंटेज बढ़ाने का मतलब एक सौ बारह परसेंटेज कर देना, और एक सौ बारह परसेंटेज किसका, तो पचास हजार का। तो दो जीरोस तो यहां पर परसेंटेज हटाने पे जाएंगे, और कहीं ना कहीं अगर पांच सौ है तो पांच सौ को मैं लिख सकता हूं एक हजार बटा दो। पांच सौ को मैं क्या लिख सकता हूं, एक हजार बटा दो लिख सकता हूं। अगेन एक और कैलकुलेशन ट्रिक, दो से काटोगे तो फिफ्टी सिक्स आएगा, फिफ्टी सिक्स इंटू हजार करोगे तो कितना आ जाएगा, B is the correct answer. Clear, बात समझ में आ गई। चलिए आशा करता हूं इस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आ जाए तो आप कैसे इसको सॉल्व करना है ये आप समझ गए होंगे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न है और आपके एग्जाम में ऐसा पैटर्न बन चुका है, आगे भी बनने के चांसेस रखता है। ठीक, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ दिया हुआ है A sells an article to B at a profit of ten percent, B sells it to C at eighteen two by three percent profit. C ने डी को बेचा बीस परसेंट प्रॉफिट पर और डी ने यहां पर कहीं ना कहीं इतना रुपया दिया ए को। अब ए ने इस वस्तु को बी, हिंदी में भी समझिए कि ए ने वस्तु को बी को बेचा था दस परसेंट के लाभ पर, फिर बी ने अट्ठारह दो बटे ग्यारह प्रतिशत के लाभ पर सी को बेचा, सी ने फिर से लाभ कमाया बीस परसेंट का और डी बेचारा यहाँ पर चार हजार दो सौ नब्बे रुपया बेच रहा है, दे रहा है। तो बताइए कहीं ना कहीं ए ने इसका कितने दाम पे खरीदा था ये बताना है। तो देखिए यहाँ पर चार लोग हैं ट्रांजैक्शन में, ए ने इसको बी को बेचा और बी ने इसको सी को बेचा और सी ने इसको डी को बेचा। मतलब डी यहां पर कहीं ना कहीं कितना दे रहा है, रुपीज चार हजार दो सौ नब्बे रुपया दे रहा है, चार हजार दो सौ नब्बे रुपया। और हर एक व्यक्ति जो है यहाँ लाभ कमा रहा है, यानी ए ने कहीं ना कहीं दस परसेंट का लाभ कमाया, बी ने यहाँ पर अट्ठारह दो बटे ग्यारह प्रतिशत का लाभ कमाया और सी ने कहीं ना कहीं यहाँ पर बीस परसेंटेज का लाभ कमाया है। ठीक है, तो तीनों के तीनों व्यक्ति यहाँ पर इतने इतने परसेंट से इसको बढ़ा रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। ठीक है, इंक्रीज होते जा रहे हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में। मतलब सपोज करिए कि अगर यहां पर एक्स रुपया पर ए खरीदता है, एक्स रुपया पे खरीदने के बाद जब ये दस परसेंट बढ़ाएगा तो इसका selling price आ जाएगा। अगर एक्स परसेंट से, यानी कि दस परसेंट से इसको बढ़ाने का मतलब क्या है, एक सौ दस परसेंट कर देना, यानी कहीं ना कहीं एक सौ दस बटा सौ, ये जो वैल्यू है कहीं ना कहीं इसका वैल्यू होगा जो कि ए का selling price है, और जो ए का selling price है वही बी का cost price है। क्यों? क्योंकि बी यहां पर ए से खरीद रहा है, तो कहीं ना कहीं ए अगर इसको बेच रहा है तो ए के लिए तो वो cost price हुआ, लेकिन सॉरी ए के लिए तो वो selling price हुआ, और जो बी है, बी इसको क्या कहेगा कि बी का cost price है, और बी यहां पर इसको इतने वैल्यू से बढ़ा रहा है और इसका मान होता है दो बटे ग्यारह। दो बटे ग्यारह से बढ़ाने का मतलब अब जब वैल्यू यहां से बढ़कर यहां पहुंचेगी तो अब ये हो जाएगी तेरह बटे ग्यारह की, क्योंकि ग्यारह को दो से बढ़ाओगे तो तेरह यूनिट हो जाएगा। ये वैल्यू अब यहां पर है और बी यहां पर सी को बेच रहा है, मतलब बी का selling price है, ये जो वैल्यू आया बी का selling price है, लेकिन क्योंकि बी इसको सी को बेच रहा है तो ये क्या हो जाएगा, सी के लिए cost price हो जाएगा। और सी ने इसको बीस परसेंट पर बढ़ाने के बाद यहां दिया, तो इधर का वैल्यू निकालने के लिए फिर से इस वैल्यू को हमें कहीं ना कहीं बीस परसेंट से बढ़ाना होगा।
यानी 120/100। और इतना दाम जो है वो डी दे रहा है, और डी कितना दे रहा है, 4290 रुपए दे रहा है। क्लियर? अब इसको सॉल्व करिए, यहां से कितना आ जाएगा। अगर मैं इसे काटना, काटना चालू करूं, जीरो जीरो कट जाएंगे, ठीक, एक जीरो इससे कट जाएगा। यदि मैं 11 से इसे काटूं तो कहीं ना कहीं 3 बार कटेगा 33 से, 33 के बाद यहां पर आपका 9 आ रहा है 99, तो 90 बार कटेगा, ठीक। 13 से मैं काटूं इसे तो 13 से कट जाएगा 30 बार, ठीक है। और किससे कट रहा है, सपोज करिए कि मैं अगर इसे 6 से काटूं तो ये 2 बार कटेगा, ये 5 बार कटेगा, ठीक। अब इसके बाद यदि मैं इसको और सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूं तो 5 से ये वाला वैल्यू कट जाएगा, 2 से कट जाएगा 5 बार ये वाला, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे 5 और 5 25 इंटू ग्यारह करोगे 275 आएगा, एक्स का वैल्यू 275, और साथ में एक जीरो वहां पे छूटा हुआ है 10, तो यहाँ पर एक जीरो भी आ जाएगा 2750, यहाँ पर एक 10 भी छूटा हुआ है तो 2750, यानी डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, यहां तक समझ में आ गया। चलिए, तो ये एक और इंपॉर्टेंट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आया हुआ है, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर वैल्यू चेंज करके आपके लिए एक नया क्वेश्चन आपके सामने रखा हुआ है। आशा करता हूं ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। इस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है आपको समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। A person sold an article at a loss of 8%, had he sold it at gain of this much he would have received इतना rupees more. At what price should he sold for a loss of 12%? देखिए, जब 8% की हानि पर किसी सामान को बेचा जाता है, यदि उसे इतने प्रतिशत का यानी कि 18.5% का लाभ कमाना है तो कहीं ना कहीं उसे 92.5 रुपए ज्यादा पर बेचना होगा। 12% की हानि प्राप्त करने के लिए उसे किस मूल्य पर बेचना होगा। अब देखिए, कुछ चीजें यहां से आप मेंटली करना चालू करिए, क्योंकि इतनी सारी कैलकुलेशंस मैंने आपको बता दी कि अब आपको समझ में आने लग जाएगा कि मैं यहां पर क्या कह रहा हूं। यहां से आपको बोल रहा है पहले तो बात कि 8% का नुकसान, और 8% के नुकसान से यदि आपको इतने प्रतिशत के लाभ पे जाना है, मतलब माइनस एट परसेंट से बढ़कर आपको कहां तक जाना है, प्लस के eight, ten point five percentage, मतलब कहीं ना कहीं आपको ये वैल्यू को बढ़ाना होगा 18.5% से। और इस 18.5% का मान क्या दिया हुआ है, 18.5% का वैल्यू कहीं ना कहीं आपको दिया हुआ है कि आप यहां पर 92.5 रुपीज से इसको बढ़ा रहे हैं। बात समझ में आए? क्योंकि आप जब इतने रुपया से बढ़ाते हैं तब 8% के नुकसान से निकलकर आप 10.5% के प्रॉफिट पे आ जाएंगे, ठीक। अब आपको निकालना क्या है कि 12% के हानि पर बेचने पर उसका किस रुपए पर बेचना चाहिए कि अगर 12% का हानि करना है। अब 12% का लॉस का मतलब क्या होता है, 100% तो cost price होता है, इसमें से यदि 12% का लॉस करना है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं selling price जो है वो 88% का होगा, मतलब ये आपके 88% के बराबर हो गया। अब देखिए क्लियरली आपको दिखाई दे रहा है कि यहां पर इसमें 5 गुणा करने पर ये वैल्यू आया, तो इसमें भी कहीं ना कहीं 5 गुणा करोगे तो कहीं ना कहीं 440 रुपया होगा। तो एग्जाम में आपको इसी तरीके से इसी अंदाज में सॉल्व करना है, ठीक है। एक बार अगर आपको समझ में नहीं आया घबराइए मत, मैं फिर से सारी चीजें आपको लिख कर समझा देता हूं कि सीपी जो होता है वो कहीं ना कहीं 100% होता है, जब आपने इसको आठ परसेंटेज का नुकसान कहा तो कहीं ना कहीं आपका selling price यहां पे हो गया 92 का, 92 परसेंटेज। और दूसरी बात आपने कही कि यहां पर जब इसको हम बढ़ाते हैं 92.5 रुपीज से जब बढ़ाते हैं इसको इतने रुपया से बढ़ाते हैं तो यहां पर जो प्रॉफिट होता है वो होता है 10.5 परसेंटेज का, और 10.5 परसेंटेज का प्रॉफिट मतलब 110.5 परसेंटेज का selling price हो जाना। और आप खुद ही बताइए कि बानवे से बढ़कर यहां तक जाने का मतलब क्या है, 18.5% बढ़ाना किसका, सीपी का। तो ये परसेंटेज अगेन सीपी का है, तो मैंने यही लिखा है कि 18.5% इसके बराबर है, मतलब एक परसेंटेज का वैल्यू 5 होगा क्योंकि यहां से इसका 5 गुना जो है इतना हो रहा है। अब आपको निकालना क्या था, आपको निकालना था कि 12 परसेंटेज का जब नुकसान कमाना है, 12 परसेंटेज का नुकसान का मतलब selling price जो है वो कहीं ना कहीं 88 परसेंटेज का होगा, और आपको 88 परसेंटेज का वैल्यू निकालना था जिसमें 5 गुना करोगे तो 440 रुपया हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। 18वें नंबर का सवाल है आपके स्क्रीन पर, बोल रहा है on a certain item profit is 120 percentage, if the cost price is increased by 10% then what will be the new profit margin if the selling price remains the same? किसी वस्तु पर हम 120% का प्रॉफिट कमाते हैं, यदि लागत मूल्य को अगर हम 10% की वृद्धि हो जाती है तो विक्रय मूल्य समान रह, रहते हैं, तो नए लाभ का लाभ में परस, मतलब परसेंट क्या होगा ये आपको बताना है, नए लाभ का प्रतिशत कितना है बताना है। तो सबसे पहली बात हमें क्या क्या पता है, हमें पता है सीपी में जब प्रॉफिट जोड़ा जाता है, जब प्रॉफिट जोड़ा जाता है तो मिलता है एसपी, और प्रॉफिट यहां पर आपको कितना दिया है 120 परसेंटेज का, तो प्रॉफिट ही सीधा सीधा दिया हुआ है, मतलब 100 रुपए में खरीदा तो इसमें 120% का बढ़ाने का मतलब 120 से बढ़ाना, और जैसे ही बढ़ाओगे इतने से तो कहीं ना कहीं 220 जो है आपका selling price बन जाएगा। क्लियर? अब बोल रहा है आपने cost price को 10% से बढ़ाया, मतलब मैं अगर cost price को 10% से बढ़ाऊंगा तो कहीं ना कहीं cost price कितना हो जाएगा, 110 रुपया हो जाएगा। अब 110 रुपए से खरीद कर आप selling price को चेंज नहीं कर रहे हैं, मतलब selling price जितना है उतने का उतना ही है, मतलब 220 का 220 ही आपका selling price है। आपसे पूछ रहा है कि आप बताइए profit percentage कितना होगा। ठीक, तो profit percentage यदि आपको निकालना है, profit percentage का वैल्यू होता है कि एक्चुअली कितना प्रॉफिट हुआ, तो आप लोग देख पा रहे हैं यहां पर 110 पर खरीद के 220 पर बेच रहे हो, यानी कहीं ना कहीं जितने का cost price उतने का प्रॉफिट, 110 का ही प्रॉफिट हो रहा है, 210 माइनस 110, और cost price भी 110 है, मल्टीप्लाई बाय 100, यानी कहीं ना कहीं यहां 100% का प्रॉफिट हो रहा है। मतलब पहले जो प्रॉफिट था 120 का परसेंटेज का, वो कम होकर थोड़ा कम हो गया है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपने क्रय मूल्य बढ़ाया, तो सिंपल सी बात है क्रय मूल्य बढ़ाओगे तो थोड़ा सा कम प्रॉफिट होगा ही होगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल है यहाँ पे 19वें नंबर का, यहाँ पे दिया हुआ है by selling an article for 2700 a person bears a loss of 16 two by three, if what of its selling price then what is the cost price of the article. सत्ताईस सौ रुपए पर किसी वस्तु को बेचने पर एक व्यक्ति को विक्रय मूल्य का सोलह दो बटे तीन प्रतिशत का नुकसान होता है, तो ज्ञात करिए कि वस्तु का क्रय मूल्य क्या है। देखिए मैंने आपको बहुत बार कई बार बताया, शुरुआती तौर से मैं बता रहा हूं कि cost price के परसेंटेज पर हमेशा profit percentage निकलता है, हमेशा, अनटिल एंड अनलेस आपको इस तरीके के सवाल मिल जाए जहां पे बोल रहा है कि परसेंटेज जो प्रॉफिट है या लॉस है वो selling price के रेफरेंस पर निकल रहा है। जैसे यहां पर आपको बोला कि सोलह दो बटे तीन प्रतिशत का नुकसान होता है, किसका, तो विक्रय मूल्य का, ना कि cost price का। ठीक है, तो आपको यह ध्यान रखना है कि सीपी में क्या ध्यान रखना है, सीपी में लॉस की बात कर रहा है तो माइनस का लॉस करने पर कहीं ना कहीं जो वैल्यू आता है वो आपका एसपी होता है, ये हमें पता है। अब loss percentage जो हमको दिया, loss percentage जो हमें दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, sixteen two by three percentage. अब आप सब जानते ही कि इसका वैल्यू क्या है, तो वन बाय सिक्स है। जैसे ही वन बाय सिक्स है तो मैं प्रारंभिक मूल्य को हमेशा हमेशा प्रारंभिक मूल्य को हम लेते हैं डिनोमिनेटर, लेकिन जब यहां पर बोल दिया कि नुकसान प्रतिशत selling price के रेफरेंस में है तो अब हमारा प्रारंभिक मूल्य का काम selling price करेगा, मतलब मुझे ये जो छह यूनिट है ये उठाकर इसे देना होगा, और लॉस जो होगा वो छह यूनिट का एक यूनिट लॉस होगा, मतलब लॉस एक का है। तो बताइए cost price कितना होगा, सात का होगा। अरे भाई ये समझिए कि यहां लॉस हो रहा है, लॉस का मतलब x माइनस वन करने पर आपका छह बना, मतलब x क्या होगा, छह प्लस एक होगा, यानी सात का आपका नुकसान, सात का आपका क्रय मूल्य होगा। मतलब कहीं ना कहीं आपने इस आर्टिकल को सात पे खरीदा है, एक का नुकसान कमाया है और आपने छह पर बेचा है, मतलब सीपीएसपी का रेशियो है हमारे पास, सीपी और एसपी का रेशियो हमारे पास है जो कि है सेवन रेशियो सिक्स, और आपको दिया गया है कि आपने सेलिंग एन आर्टिकल फॉर इतना, मतलब इसको जो दिया हुआ है आपने कितने पर बेचा था, सत्ताईस सौ रुपए पर बेचा था, ये तक आपको यहाँ पे दिया हुआ है। तो कहीं ना कहीं छह का मान कितना है, तो सत्ताईस सौ रुपया, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज। अब आपको क्या निकालना है, तो आपको निकालना है वस्तु का क्रय मूल्य, तो सात का वैल्यू निकालना है। तो अगर छह का वैल्यू इतना है तो सात का वैल्यू कितना है निकाल सकते हैं। कई बार इस तरीके का कैलकुलेशन देख लिया, सत्ताईस सौ बटे छह मल्टीप्लाइड बाय सात, ये आपको कंठस्थ होना चाहिए। इस तरीके से हम सॉल्व करते हैं, छह बराबर इतना तो सात बराबर कितना, सत्ताईस सौ बटे छह करोगे एक का मान मल्टीप्लाइड बाय सात का मान, ठीक। तो बताइए कितना आ रहा है, तीन सौ में कहीं ना कहीं ये तीन हजार में इतना कम है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अगर इसको काटोगे तो चार बार कटेगा चौबीस से, चौबीस के बाद तीस आए यानी पांच और इतना, यानी कि कहीं ना कहीं अट्ठाईस सौ प्लस पैंतीस सौ तो तीन एक पांच शून्य, यही वाला उत्तर होगा, ठीक है। पैंतीस और 35 के बाद कहीं ना कहीं आपका जो वैल्यू आएगा यहाँ पर 28 प्लस 3 करोगे तो 31 आएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये सवाल भी कंप्लीट है 19वें नंबर का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे दिया हुआ, a person sells an article at a profit of 10 percentage, had he purchased at for 10 percentage less and sold it for 200 rupees more, he would have gained 33 one by three percentage of the original cost. What is the he would have gained 33 one by one percent. What is the original cost of the article? तो यहाँ पर देखिए बता रहा है इस सवाल में कि कहीं ना कहीं हमें 10% के लाभ पर एक वस्तु को बेचने पर यदि उसे 10% कम पर खरीदा जाता है, यानी एक व्यक्ति को पहले 10% का लाभ होता था, 10% कम पर खरीदकर इसे दो सौ प्रति, दो सौ रुपए ज्यादा पर बेचता है तो इसे तैंतीस एक बटे तीन प्रतिशत का क्या होता है, तो लाभ होता है। तो वस्तु की लागत मूल्य क्या है आपको बतानी है। तो सिंपल सी बात है भाई यहाँ पे कि पहले जो लाभ था, profit percentage था, वो कितने का था, 10% का था। यानी कि अगर मैं यहां से सीपी ले लूं, सीपी और एसपी का रेशियो लूं, तो यदि आपने इसको 100 पे खरीदा तो आप कितने पर बेचोगे, 110 पर बेचोगे, क्लियर। लेकिन सेकंड केस में बोल रहा है कि आपने इसको 10% से कम किया, इसका 10% कम करना मतलब 10 कम करना, यानी आपने इसको 90 पे खरीदा और साथ ही साथ आपने इसको कुछ वैल्यू से बढ़ाया, तो कितने वैल्यू से बढ़ाया, तो 200 रुपये से ज्यादा बढ़ाया, प्लस 200 रुपीज किया। लेकिन ये रुपीज में है, तो यहां पर गलती से 110 में 200 जोड़कर 310 लिखने की गलती मत करना, क्योंकि मैंने आपको शुरुआती तौर पे भी बताया कि परसेंटेज और परसेंटेज को जोड़ा घटाया जा सकता है, वैल्यू वैल्यू को जोड़ा घटाया जा सकता है, लेकिन परसेंटेज और वैल्यू को नहीं जोड़ा घटाया जा सकता, ठीक। तो आपको अगर इस तरीके से सॉल्व करना है तो आपको 110 प्लस 200 रुपया रुपीज लिखकर आप सॉल्व कर सकते हैं, या एक और तरीका मैं आपको बता के रखता हूं कि यहां पर इतने प्रतिशत का गेन हो रहा है, thirty three one by three percent का gain. Thirty three one by three percent का मतलब होता है एक तिहाई, और एक तिहाई मान यदि आप 90 का निकालोगे तो कहीं ना कहीं तीस का, 30 का लाभ हो रहा है, और 30 का लाभ का मतलब 90 में 30 का लाभ जो कि कितना है, 120 रुपया। तो आपने यहां पर जो वैल्यू को बढ़ाया वो 200 रुपया से बढ़ाया, और हम देख रहे हैं कि हमारे कैलकुलेशन में 110 से बढ़कर दो सौ, एक सौ बीस हो रहा है, यानी कहीं ना कहीं 10 यूनिट बढ़ रहा है। तो 10 यूनिट का वैल्यू 200 रुपया है, तो एक यूनिट का वैल्यू 20 रुपया हो जाएगा। वस्तु की लागत मूल्य क्या है, मूल, मूल ज्ञात करनी है, मूल कॉस्ट, यानी कि 100 रुपए का मान आपको निकालना है। तो वही अगर यहाँ पर 10 यूनिट इतना है तो एक और जीरो लगा दूंगा तो यहाँ पर भी एक और जीरो लग जाएगा, मतलब कहीं ना कहीं 100 यूनिट का वैल्यू जो है वो कहीं ना कहीं 2000 रुपया है। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए तो अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। तो आपको यहां पर मोटे तौर पे यह समझ में आ गया होगा कि प्रॉफिट लॉस को कैसे सॉल्व करना है।
अगले वीडियो में मैं आपके पास बहुत अच्छे अच्छे सवाल लेकर आऊंगा profit and loss की, तो एक पूरे वीडियो में केवल क्वेश्चंस हम देखेंगे, तो इस वीडियो को पूरा देखकर ही आप वहां जाइएगा क्योंकि कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी होंगे। तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट हमने सीखा है उसको मैं अप्लाई करूंगा अगले वाले वीडियो में, तो पूरा का पूरा इस वीडियो को देखिए। सेकेंड पार्ट में मिलते हैं इसी टॉपिक में profit and loss का, जिसमें हम बहुत सारे क्वेश्चंस अच्छे अच्छे लेवल के देखेंगे जो आपके SSC, cgl और CHSL के प्रिपरेशन को और अच्छे से बूस्ट करेंगे। ठीक है, चलिए इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूं। Thank you so much, इस वीडियो में इतना ही।